Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग ह्यूमन एनाटॉमी का सबसे last chapter, chapter number 15, reproductive system. ठीक है ना, इसका पहला लेक्चर है, इसका टोटल 3 या 4 लेक्चर बनेंगे। ठीक है, यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं anatomy of male and female reproductive system. फटाफट स्टार्ट करते हैं इसको हम लोग। तो male and female reproductive system, ठीक है, ये क्लास कहीं ना कहीं सिक्स सेवन एट से थोड़ा बहुत पढ़ते चले आ रहे हो, क्लास ट्वेल्थ में काफी डिटेल में है। ठीक है, उसी से मिलती जुलती चीजें रहेंगी, थोड़ी बहुत चीजें यहाँ पे एक्स्ट्रा रहेंगी, जो बच्चा फ्रेश क्लास ट्वेल्थ पढ़ के आ रहा है उसके लिए काफी आसान रहेगा। ठीक है, तो सिंपल से अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम की डेफिनेशन क्या बोलोगे, तो क्या डेफिनेशन आ जाएगी? The tissues, glands, organs. Gland समझते हो ना, ग्रंथियां अपनी। कुछ टिश्यू, ग्लैंड्स और ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं जो प्रोड्यूसिंग ऑफस्प्रिंग, है ना, पूरा सिस्टम है, एक चीज के ऊपर डिपेंड नहीं करती हैं, कई सारी चीजें मिलकर काम करती हैं। ऑफस्प्रिंग का मतलब क्या होता है? बच्चे, ठीक है ना। तो टिश्यू, ग्लैंड्स और ऑर्गन जो इन्वॉल्व होते हैं प्रोड्यूसिंग ऑफस्प्रिंग इन वुमेन, ठीक है, इनको मिला करके हम लोग क्या बोलते हैं? रिप्रोडक्टिव सिस्टम बोलते हैं। अगर मैं वुमेन की बात करूं, औरत की बात करूं, तो reproductive system include ovary, fallopian tubes and uterus. Uterus का मतलब जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, गर्भाशय भी कहते हैं, ठीक है, वॉर्म भी कहते हैं, जिसके अंदर बच्चा बड़ा होता है, ठीक है। फैलोपियन ट्यूब्स वो पतली पतली पाइपिंग होती है जिसके अंदर से जहां पे क्या होता है, फर्टिलाइजेशन वगैरह होता है। सर्विक्स, ये सारा देखेंगे डायग्राम के साथ समझेंगे इसे। And the vagina. And man की बात करें तो इसके अंदर इंक्लूड होता है प्रोस्टेट, टेस्टिस एंड पेनिस, ठीक है। तो ये कुछ मोटे मोटे एक आइडिया यहां लगा हमको कि क्या है रिप्रोडक्टिव सिस्टम, और अगर वुमेन और मैन की बात की जाए तो उनके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स आते हैं, ठीक है। तो शुरुआत करेंगे male reproductive system से। तो बात करें अगर हम लोग male reproductive system की, तो उससे पहले कुछ खास चीजों को समझ लें, कुछ बातें, कुछ टर्म्स। एक टर्म आता है गोनैड्स, ये बार-बार टर्म आएगा, मेल या फीमेल किसी की भी बात करें एक टर्म आएगा गोनैड्स। गोनैड्स का मतलब होता है टेस्टिस। मेल की बात करें तो टेस्टिस और फीमेल की बात करें तो ओवरी, यानी कि वो मेन हिस्सा जहां पर स्पर्म बनते हैं और एग बनता है, ठीक है। यानी कि स्पर्म और एग को मिला करके हम लोग क्या बोल देते हैं, गैमेट्स बोलते हैं। तो जहां गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है उसको हम लोग गोनैड्स कहते हैं, ठीक है। एंड सिक्रीट सेक्स हार्मोन्स, और साथ साथ में गोनैड्स कुछ हार्मोन्स जो कि सेक्स को लेकर के, यानी कि सेक्सुअल एक्टिविटी को लेकर के क्या करते हैं, अपना असर दिखाते हैं, तो उनको हम लोग सेक्स हार्मोन बोल देते हैं, वो भी सिक्रीट करते हैं। उन हार्मोन्स के बारे में भी पढ़ेंगे अभी हम लोग, ठीक है।
डक्ट्स और कहीं ना कहीं चैप्टर नंबर जो अपना आई थिंक ये 15 है, 14 और 13 है जो एंडोक्राइन सिस्टम वाला, ठीक है ना, वहां पे भी जो हार्मोन्स है उसके बारे में पढ़ा हुआ है। डक्ट्स, जो डक्ट्स होती हैं, नलियां होती हैं, स्टोर करती हैं, ट्रांसपोर्ट करती हैं गैमेट्स को। जो डक्ट्स आएंगे, पाइपिंग सिस्टम आएगी, वो उनका मेन काम क्या रहेगा, स्टोर करना और ट्रांसपोर्ट करना, किसको, गैमेट्स को। कुछ एसेसरी, एसेसरी मतलब होता है सहायक, सेक्स ग्लैंड्स होती हैं, है ना, ग्लैंड जो हेल्प करती हैं, प्रोड्यूस करती हैं, ग्लैंड से करती हैं, कुछ प्रोड्यूस करती हैं substance that protect gametes and facilitate their movement. कुछ ऐसे सब्सटेंस सिक्रीट करती हैं ग्लैंड्स जो गैमेट्स को क्या करती हैं, प्रोटेक्ट भी करती हैं, साथ साथ में गैमेट्स के मोशन में हेल्प भी करती हैं। और कुछ होते हैं सपोर्टिंग स्ट्रक्चर, जैसे कि penis in males and uterus in females, ये सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। पेनिस का मेन काम क्या होता है, स्पर्म को वेजाइना में इंसर्ट करना, है ना। स्पर्म फीमेल वेजाइना के अंदर कैसे जाएगा, पेनिस की हेल्प से जाएगा। यूट्रस, जो बच्चा फाइनली चिपकता है जाकर के और बड़ा होगा तो यूट्रस में जाकर के होता है, तो सपोर्टिंग है ये, ठीक है। Assist the delivery of gametes, ठीक है ना। तो पेनिस क्या कर रहा है, such as the penis in males and uterus in female, ये असिस्ट करते हैं डिलीवरी ऑफ गैमेट्स में एंड, ठीक है, जो गैमेट्स होते हैं उसकी डिलीवरी में हेल्प करते हैं। And uterus is also the site for growth of the embryo and fetus during pregnancy. Uterus वह जगह है जहां पर फीटस, जब भ्रूण होता है, वो क्या करता है, ग्रो करता है और डेवलपमेंट होती है उसकी वहां पे, ठीक है। अभी इसको यहाँ पे और डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे, समझेंगे। अभी सिर्फ ये बेसिक से हमने बातें समझी हैं, ये तीन चार चीजें मेल फीमेल में दोनों में पाई जाएंगी, gonads, duct, accessory gland, supporting structure, ठीक है ना, तो कॉमन है ये। अब बात करें the organs of the male reproductive system include, यहां से स्टार्ट हो जाता है हमारा मेल का मेन पार्ट। मेल पार्ट के अगर रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, उसमें क्या क्या आता है, टेस्टिस, ठीक है, अ सिस्टम ऑफ डक्ट, नलियों का एक सिस्टम होता है जिसे हम एपिडाइडमिस, डक्टस डेफरेंस या वास डेफरेंस भी कहते हैं, इजैकुलेटरी डक्ट एंड यूरेथ्रा, ये सारे मिलकर के क्या होता है, सिस्टम ऑफ डक्ट कहलाते हैं। एसेसरी ग्लैंड्स कहते हैं या एसेसरी सेक्स ग्लैंड्स कह देते हैं, जिसके अंदर सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट पाई जाती है एंड बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड्स भी होती है, and several supporting structure including the scrotum and penis, ये सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो मेन स्ट्रक्चर आ जाता है टेस्टिस, ठीक है, उसके बाद डक्ट्स आ जाती हैं और फिर सपोर्टिंग ग्लैंड्स आती हैं। तो याद करेंगे मेन टेस्टिस, फिर डक्ट, डक्ट्स होती हैं, मेन टेस्टिस हो गया, फिर डक्ट्स आ गई, फिर ग्लैंड्स होती हैं और फिर सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होते हैं। चार चीजें दिमाग में सेट कर लेंगे, ये इधर भी पाई जाएंगी और फीमेल्स में भी पाई जाएंगी। क्लियर है? The branch of medicine that deal with with male disorder, ठीक है ना, स्पेशली इनफर्टिलिटी, इनफर्टिलिटी मतलब बच्चे नहीं होना, and sexual dysfunction. Sexual dysfunction मतलब, अ, बहुत से मेल्स होते हैं जिनको सेक्सुअल डिसफंक्शन मतलब प्रॉपरली सेक्स नहीं कर पाते हैं, इज कॉल्ड एंड्रोलॉजी। जो ब्रांच है मेडिसिन की जहां पर मेल डिसऑर्डर खास करके इनफर्टिलिटी और सेक्स डिसफंक्शन की बात होगी, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंड्रोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं, एंड्रोलॉजी, ठीक है ना। तो ये ब्रांच इतना इंपॉर्टेंट नहीं था। Male reproductive system की बात करें तो यहाँ से हमारा पार्ट स्टार्ट हो गया है। चार पार्ट इसके अंदर मेन रहेंगे, टेस्टिस, गोनेड्स, डक्ट्स, ग्लैंड्स और सपोर्टिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। इसका आप डायग्राम देखें छोटा सा, ओके। तो जो चीजें मैं मार्क करूंगा उस पर ध्यान देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, सबसे स्टार्टिंग करें तो टेस्टिस। टेस्टिस जो मेन है ना, आ, जो, आ, जहां पे स्पर्म बनता है, जिसके अंदर टेस्टिस रहता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्क्रोटम, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है ना, जो स्किन टाइप का स्ट्रक्चर रहता है जिसके अंदर टेस्टिस ऐसी लटकती रहती है, ठीक है। टेस्टिस के साथ फिर यहां से निकल रही है डक्ट, ये देखो ये है एपिडिडाइमिस, ठीक है। देन ये आ गया अपना डक्टस, वास डेफरेंस, जिसको मार्क करूंगा केवल वही। फिर आगे आएंगे वास डेफरेंस, यहां से चले हम लोग, और ये आ गया अपना ampulla of duct, vas deferens, okay, ये वास डेफरेंस ही है पूरा। देन हम्म, ऑफ डक्टस, ये भी वास डेफरेंस है। आगे आ जाएंगे, ये इजैकुलेटरी डक्ट, ठीक है ना। अब ध्यान रखना, वास डेफरेंस आगे जाकर के एक और जगह मिलती है, छोटा सा पार्ट होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इजैकुलेटरी डक्ट कहते हैं। फिर आगे आएंगे तो आगे आकर के हमको क्या मिलेगा, यूरेथ्रा। यहां से हमारा यूरेथ्रा स्टार्ट हो जाता है, यानी कि जो पार्ट हमारा आ, आगे जाकर के पेनिस तक कवर करेगा। तो ये वाला जो यूरेथ्रा होता है इसको हम लोग कहते हैं इंटरमीडिएट यूरेथ्रा। यूरेथ्रा एक्चुअली यहां से स्टार्ट हो गया, ये देख रहे हो, ये ये जो हिस्सा है, ये ये प्रोस्टेट है, कवर करके रखती है इसको। जो हिस्सा प्रोस्टेट के अंदर पाया जाएगा उसे हम कहेंगे प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा। फिर ये बीच वाला हो गया डेट इज इंटरमीडिएट यूरेथ्रा। फिर एक यूरेथ्रा हमारा पेनिस के अंदर होता है जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं, हम्म, पेनाइल यूरेथ्रा, जो पेनिस के अंदर ये यूरेथ्रा पाया जाता है उसको। तो यूरेथ्रा के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है, एक प्रोस्टेटिक, एक इंटरमीडिएट बीच वाला, और एक पेनिस के अंदर पाया जाएगा, ठीक है। यूरेथ्रा क्या है, वो वो पाइप है जिसके अंदर से यूरिन और स्पर्म दोनों पास होते हैं, ठीक है। ये आ गया अपने पास पेनाइल यूरेथ्रा, ठीक है ना। देन उसके बाद ये जो स्ट्रक्चर है अपने पास, ये स्ट्रक्चर क्या है अपने पास, बॉडी ऑफ पेनिस। फिर पेनिस के भी दो तीन पार्ट होते हैं, उसको हम डिटेल में देखेंगे बाद में। और सबसे जो ये पेनिस के आगे जो रेड कलर का पार्ट रहता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्लैंस पेनिस कहते हैं। तो ओवरऑल कितनी चीजें होगी, testis, scrotum supporting structure, penis supporting structure. Testis से जो पार्ट निकला उसे क्या कहते हैं, एपिडाइडिमिस। एपिडिडिमिस जो आगे डक्ट में कनेक्ट हुआ उसे हम कहते हैं वास डेफरेंस। वास डेफरेंस आगे जाकर के इजैकुलेटरी डक्ट में कनेक्ट होता है। इजैकुलेटरी डक्ट के इर्द गिर्द है ना। यहाँ पर ये क्या लगा हुआ है, प्रोस्टेट जो कि ग्लैंड है, यहाँ पर दो, एक ग्लैंड और है जो मिस है यहाँ पर, वो आगे सेमिनल वेसिकल ये रहा, this is a gland seminal vesicle, ठीक है ना। ये देखो यहाँ पर ये दिखा रखा है, ये यहाँ से इसका ये सेमिनल वेसिकल जो अपना सिक्रेशन छोड़ेगी ये, तो ग्लैंड है सेमिनल वेसिकल। और यहाँ पर एक ग्लैंड और आएगी बल्ब, बल्बो यूरेथ्रल काउपर्स ग्लैंड, छोटी सी होती है, ठीक है ना। ये यहाँ पर अभी इसको हम डिटेल में थोड़ा सा, ये साइड व्यू है, जैसे ऐसे साइड से खड़े हो ऐसे कट कर दिया जाए तो साइड व्यू है, तो यहाँ से तुमको एक बेटा आइडिया लगेगा, क्या आइडिया लगेगा ध्यान से देखना एक चीज को, क्या आइडिया लग रहा है यहाँ से। ये डायग्राम अगर टफ लगता है तो केवल जो मार्क किए वो बनाना है, ये डायग्राम मत बनाना, दूसरा डायग्राम बनाओगे जब आएगा। ये मेरा यूरिनरी ब्लैडर है, ठीक है ना। तो जो टेस्टिस है उसका जो ये वास डेफरेंस है ये ऐसे होता हुआ फिर पीछे की तरफ से होता हुआ ये आगे आता है, यानी कि मेरे पीछे की तरफ से होता हुआ ये इस तरह से घूमता हुआ आगे आता है डक्ट, ठीक है ना। इसका दिखाने का मेन पर्पस केवल ये है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो ये सारे इसके पार्ट हैं, इनके बारे में हम बारी बारी से समझेंगे। ओके, अब देखो part of male reproductive system, यानी कि बात करें टेस्टिस की, ठीक है। अब टेस्टिस को समझने के लिए बात समझ लो। टेस्टिस, ठीक है, सभी लोगों ने देखा हुआ है। तो टेस्टिस की अगर मैं बात करूं तो टेस्टिस एक सबसे ऊपर की कवरिंग होती है, ठीक है, स्किन टाइप, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्क्रोटम कहते हैं। उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्क्रोटम, जो सबसे ऊपर की स्किन टाइप की फोल्डिंग रहती है, ठीक है। अब उसके अंदर मेरे पास क्या होती है, जो अंदर एक हम कह सकते हैं कि इसके अंदर एक परत पाई जाएगी, इसके अंदर एक लेयर होती है, ठीक है ना। इस लेयर को हम लोग क्या कहते हैं, ट्यूनिका वेजिनेलिस, ठीक है। इस परत को हम लोग क्या कह रहे हैं, ट्यूनिका। ये ऊपर की स्किन जो दिखाई पड़ रही है उसको स्क्रोटम बोल दिया है, पूरा ही एक्चुअली स्क्रोटम है, पाउच जैसी थैली जैसी है जो, ठीक है, ये पूरा पाउच जैसी थैली जैसी है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्क्रोटम कहते हैं, ठीक है। उसके अंदर एक मस, एक लेयर पाई जाती है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, ट्यूनिका वेजिनेलिस, ठीक है, ट्यूनिका वेजिनेलिस। बात समझते जाना जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है ना, फिर नहीं तो दिक्कत आएगी। अब बात को समझना, उसके अंदर एक और लेयर पाई जाती है, उसके अंदर एक और लेयर पाई जाती है, ठीक है, और उसका नाम क्या होता है, ट्यूनिका एल्बुजिनिया। ये जो अंदर लेयर होती है ना, ये, ये ऐसे आती है और इस टाइप से पार्टीशन करती हुई चलती है, ठीक है, ये जो अंदर की लेयर है, इस लेयर का नाम क्या है? ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया, ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। ठीक है, स्पेलिंग बाद में देख लेंगे, मेंशन कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब होता क्या है, ये ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया अंदर इस तरह से फोल्डिंग्स होती हुई चली जा रही है, इसकी वजह से यहां पर ये कंपार्टमेंट बन रहे हैं, एक दो तीन चार, लगभग इस तरीके से करते करते चलते चले जाओगे तो करीब 200 से 300 कंपार्टमेंट बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? कंपार्टमेंट, ठीक है ना। इन कंपार्टमेंट्स के अंदर ये बन गए कंपार्टमेंट, एक ये है, ये इस टाइप से है, ठीक है, फिर ये है इस टाइप से, ये है इस टाइप से, ठीक है, कंपार्टमेंट बन गए, ठीक है। कंपार्टमेंट के अंदर क्या मिलेगा हमको? जो फोल्डिंग्स रहती हैं, एक तरह के ट्यूब्स पाए जाते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। तो इसके अंदर एक खास तरीके के ट्यूब्स पाए जाते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। यहां पर एक खास तरह की ट्यूबिंग पाई जाएगी, दो तीन एक दो, ऐसे दो, दो से तीन होती हैं, यहां से फिर यहां पर, फिर यहां पर, ठीक है, और फिर ये सारी एक साथ इस तरीके से कनेक्ट होती हैं, ठीक है। ये देखो यहां से ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, ठीक है। इन कंपार्टमेंट्स के अंदर क्या पाया जा रहा है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल। बेटा बहुत कायदे से ध्यान देते हैं ना, सेमिनीफेरस ट्यूब्यूल्स, और ये कम से कम दो से तीन होती हैं, दो से तीन ट्यूब्स होती हैं, एक दो और तीन। इन सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर स्पर्म फॉर्मेशन होता है, ठीक है, बात समझ में आ गया। इस सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर, यानी कि अगर एक सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है, इसको मैं ऐसे मोटा मोटा काट लूं तो इसके अंदर यहां पर स्पर्म बनेंगे। अगर ये मैं बोलूं कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है इस टाइप से, तो इसके अंदर यहां पर क्या बनेगा? स्पर्म का फॉर्मेशन होगा। बहुत कायदे से चीजों को समझना, ठीक है। फिर ये सारे के सारे सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स निकल के क्या होते हैं, एक साथ हर एक कंपार्टमेंट से निकल निकल के यहाँ पर इस टाइप से बंच टाइप बना लेती हैं ये। इसको बंच जो एक साथ इकट्ठा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? रेटे टेस्टिस। क्या कहते हैं? रेटे टेस्टिस कहते हैं। अब जो रेटे टेस्टिस है, यहां से फिर तीन चार पाइपिंग निकलती है, एक दो तीन चार पांच, और इस टाइप से एक ग्रुप फिर से बनता है एक तरह का, इसके ऊपर ये स्ट्रक्चर सा बन जाता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं? एपिडिडाइमिस। ये पूरा का पूरा ऐसे होता हुआ एक्चुअली इस टाइप से ऐसे करके रहता है इसके ऊपर, है ना। टेस्टिस के एक तरफ ऐसे कवरिंग सी रहती है, तो पूरा पूरा पार्ट क्या है, ये एपिडिडाइमिस रहता है। और यहाँ से फिर एक नर्व निकलती है इस टाइप से, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, वास डेफरेंस। देखो ये एपिडिडाइमिस, ये यहाँ से ये निकल के गई वास डेफरेंस, और ये फिर आगे की तरफ बढ़ेगी जिसको हम आगे देखेंगे। तो टेस्टिस जो हमारा मेन पार्ट ये था, इसमें तुम्हें पार्ट समझने हैं। ट्यूनिका वेजिनेलिस सबसे ऊपर का पार्ट, उसके अंदर ट्यूनिका एल्बुजेनिया, ट्यूनिका एल्बुजेनिया की वजह से सेप्टम, सेप्टम मतलब पार्टीशन, ये क्या कर दे रही है, पार्टीशन कर दे रही है। अंदर की फोल्डिंग की वजह से क्या हो जा रहे हैं, पार्ट्स क्रिएट हो जा रहे हैं, ठीक है। इनको हम लोब्यूल्स भी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, लोब्यूल्स। जो ये कंपार्टमेंट है 200, 200 300 कंपार्टमेंट्स, ये कंपार्टमेंट है, इन कंपार्टमेंट्स को हम लोग लोब्यूल्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं, लोब्यूल्स, ठीक है। पाइप टाइप, लोब्यूल का मतलब पाइप टाइप का होता है, ठीक है। फिर उसी के अंदर पाए जाते हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स, जिसके अंदर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, समझेंगे और डिटेल में। और फिर ये बहुत सारे सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हर एक कंपार्टमेंट से निकल करके आगे एक बंच टाइप बनाता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेटे टेस्टिस कहते हैं। स्ट्रक्चर क्लियर हुआ, ठीक है। आओ अब इसको हम लोग थोड़ा सा डिटेल में लेते हैं। ओके, तो क्या कह रहा है ये, जो टेस्टिस है ओवल इन शेप, ओवल मतलब जैसे अंडाकार होता है, ओवल शेप में होता है, इसकी लेंथ लगभग 4 से 5 सेंटीमीटर होता है, चौड़ाई जो होती है लगभग 2 से 3 सेंटीमीटर की होती है, ठीक है। It is situated outside the abdominal cavity, हम सबको पता है ये हमारे पेट से बाहर, ठीक है ना, हमारे इकलौता ऐसा ऑर्गन है जो हमारी बॉडी के अंदर नहीं है, बॉडी के बाहर लटक रहा है, ठीक है, मतलब बॉडी से बाहर है। तो ये एक्चुअली स्टार्टिंग में बॉडी के अंदर ही होता है, सेवंथ या सिक्स्थ मंथ में जब बच्चा होता है तब ये खिसक जाती है नीचे की तरफ। क्यों खिसक जाती है, उसका रीजन यहाँ पर है, क्योंकि नहीं खिसकेगी तो स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। फिलहाल समझते हैं, ये इकलौता एक ऐसा ऑर्गन है जो आउटसाइड द एब्डोमिनल कैविटी होता है, within a pouch called scrotum. जो पाउच, जिस पाउच के अंदर ये लटक रहे होते हैं, ये होते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्क्रोटम कहते हैं। वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा, it is a primary sex organ. Primary क्यों कहा गया है, क्योंकि इसके अंदर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, मेन चीज। स्पर्म ही नहीं होगा तो बाकी चीजों का करेंगे क्या, है ना। तो इसीलिए इसको क्या कहा गया है, primary sex organ, because sperm forms here, sperm यहां पर बनता है, ठीक है। अब आगे कहानी समझते हैं। The testis develop near the kidneys. जब बच्चा पेट में होता है, ठीक है, तो किडनी के पास में टेस्टिस ग्रो करती हैं, ठीक है, in the posterior portion of abdomen, यहां पीछे की तरफ थोड़ा सा रहती हैं। And they usually begin their descent, descent मतलब नीचे की तरफ खिसकना, into the scrotum through the inguinal canal. एक कैनाल, एक रास्ता होता है जिसके थ्रू वो नीचे की तरफ खिसक जाती हैं।
ठीक है, passage way of in the lower anterior abdominal abdominal wall. जो इंग्यूनल कैनाल, कैनाल मतलब होता है रास्ता, नला, नली टाइप की रास्ते होती है, रास्ता होता है, ठीक है। Passage way in the lower anterior abdominal wall, जो हमारा एब्डोमिनल होता है उसमें नीचे की तरफ होता है, आगे की तरफ। During the latter half of the seventh month of fetal development, लगभग सातवां महीना जब चल रहा होता है और आधा हो चुका होता है, उसके बाद जो टेस्टिस होती है, जो किडनी के पास होती है, वो खिसक के नीचे चली जाती हैं स्क्रोटम में। बात समझ में आई? शुरुआत में ये पेट के अंदर ही होती हैं। Okay, a serous membrane called tunica vaginalis, ऊपर हमने बात की वेजिनेलिस एक सीरस मेम्ब्रेन है जो कवरिंग एक तरह की, partially cover the testis, testis को पार्शियली पूरी तरीके से नहीं लेकिन काफी हद तक कवर करती है। पूरा क्यों नहीं कहा गया? क्योंकि ऊपर की तरफ ये खुला हुआ है यहां से, है ना, तो पार्शियली कवर कर रही है, इतना इतना ऐसे करके, ठीक है। Partially cover the testis, a collection of serous fluid in the tunica vaginalis. अब कई बार क्या होता है, जो ट्यूनिका वेजिनलिस है, जो ये परत है, इसके अंदर कुछ फ्लूइड भर जाता है, ठीक है। तो क्या कह रहा है, a collection of serous fluid in the tunica vaginalis is called hydrocele, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, हाइड्रोसील कहते हैं। याद आया हाइड्रोसील, सुना होगा। Okay, it may be caused by injury to the testis और इन्फ्लेमेशन ऑफ द एपिडिडिमिस। ये जो पानी भर जाता है ट्यूनिका वेजिनलिस में, <laughs> ये इंजरी की वजह से हो सकता है टेस्टिस की, या इन्फ्लेमेशन हो सकता है एपिडिडाइमिस का, जिसकी वजह से पानी इसमें भर जाता है, ठीक है, निकल जाता है, कोई बहुत बड़ी इश्यू नहीं है, ये सही हो जाता है। Internal to the tunica vaginalis, the testis is surrounded by white fibrous capsule composed of dense irregular connective tissue. उसकी प्रकार ही बता दे किस टाइप का टिश्यू है। अगर तुम्हें टिश्यू नहीं बताना तो कोई बात नहीं, सीधा बोल दो इंटरनल टू, ठीक है, तो सीधा बोल दो internal to tunica vaginalis, tunica vaginalis के अंदर क्या है, ट्यूनिका एल्बुजिनिया है, ठीक है। The testis is surrounded by tunica albuginea, इस तरह लिख दो, ठीक है। ये अगर ये चीज नहीं लिखना चाहते तो कोई बात नहीं। इट एक्सटेंड्स इनवर्ड, अब जो ट्यूनिका एल्बुजिनिया है वो एक्सटेंड अंदर की तरफ एक्सटेंड कर जाती है, बढ़ जाती है और सेप्टा पार्टीशन बना देती है that divide testis into series of internal compartment, जिसकी वजह से टेस्टिस में कई सारे इंटरनल कंपार्टमेंट बन जाते हैं। ये कंपार्टमेंट एक दो तीन चार, ये क्या बन जा रहे हैं, ये एक्सटेंड कर गई अंदर की तरफ, अंदर की तरफ एक्सटेंड करने की वजह से कंपार्टमेंट बन जा रहे हैं बहुत सारे, ठीक है, कॉल्ड लोब्यूल्स। इनको हम लोग क्या कहते हैं, लोब्यूल्स कहते हैं। ईच टेस्टिस हैज 200 से 300 lobules, contain 1 to 3 tightly coiled coiled tubules. Lobules के अंदर ट्यूब्यूल्स, ट्यूब नुमा चीज पाई जाती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स कहते हैं, जिसके अंदर स्पर्म प्रोड्यूस होता है। बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन है ये तुम्हारा। स्पर्म का फॉर्मेशन कहाँ होता है, टेस्टिस के अंदर कहाँ होता है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर, ठीक है। नाउ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स लाइन, अब जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है ना, जो मैंने बताया था ये, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जैसे इसको ले लें तो लाइन इसके अंदर ना दो तरह की परतें पाई जाएंगी। जैसे मान लो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है तो इसके अंदर एक परत और ये दूसरी परत, ठीक है ना, समझाने के लिए बता दिया मैंने। परतें मतलब इसके ऊपर पूरी पूरी परत रहेगी ऐसे करके, अंदर से पूरी कवरिंग रहती है। दो तरह की परतें पाई जाती हैं, एक होती है male germ cells which undergo meiosis to form sperm, एक होता है मेल जर्म सेल्स, ठीक है ना। अभी जब हम लोग स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ेंगे, स्पर्मेटोगोनिया वगैरह, तो वहां उसको समझेंगे। और ये जो जर्म सेल्स होते हैं केवल इन्हीं के अंदर, जब हम हमारी पूरी बॉडी ग्रो कर गई है, केवल ये मेल जर्म सेल्स के अंदर क्षमता है कि वो मियोसिस करेगी, अदरवाइज हमारी बॉडी के सारे सेल क्या करते हैं, माइटोसिस। अब माइटोसिस मियोसिस डिटेल में नहीं बताऊंगा, ठीक है, सिर्फ इतना बता दो मियोसिस से क्या होता है, हैप्लॉइड। टू एन जो होता है वो चार सेल में एन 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 और एन, हैप्लॉइड बनता है किससे, मियोसिस से, तभी तो स्पर्म बनेगा। और जो माइटोसिस होता है, ठीक है, उससे क्या होता है, टू एन से वापस टू एन और टू एन, है ना, केवल एक सेल दो में डिवाइड होता है, जैसे कि बैक्टीरिया, वो क्या होता है, माइटोसिस। तो हमारी पूरी बॉडी में चोट लग जाती है तो माइटोसिस होती है। मियोसिस केवल और केवल जर्म सेल्स ऑफ टेस्टिस, ठीक है, उसके अंदर होगा। दूसरी एक और परत पाई जाती है सर्टोली सेल्स, जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है जर्म सेल्स को, और बाद में जो स्पर्म बन जाते हैं उनको क्या प्रोवाइड करवाती है, न्यूट्रिशन। समझेंगे इसको हम लोग बाद में जब हम लोग पढ़ेंगे स्पर्मेटोजेनेसिस तो वहां पे इसको और डिटेल में आएंगे, ठीक है। अब स्पेस बिटवीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, मैंने कहा था दो से तीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होते हैं, जैसे यहाँ पे हाईली कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, तो यहाँ पे मेंशन नहीं है, तो यहाँ पे मैंने बताया जैसे कि एक और दो, कम से कम दो दो तीन तीन क्या होती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल रहती हैं, और उनके बीच में जो स्पेस है, उनके बीच में जो स्पेस है, तो वही कह रहा है space between seminiferous tubules, seminiferous tubules contain blood vessels and interstitial cells. उनके बीच में जो जगह होती है वहां पर ब्लड वेसल्स और खास तरह के सेल्स पाए जाते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल सेल्स और लेडिग सेल्स। बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन यहां से आने की संभावना है तुम्हारा एक, कि लेडिग सेल्स कहां पाए जाते हैं, ठीक है, और क्या सिक्रीट करते हैं। These cells secrete testicular hormones called androgen. ये सेल क्या सिक्रीट करते हैं, एंड्रोजेंस, एक हार्मोन जो मेल हार्मोन होता है उसको सिक्रीट करते हैं, ठीक है। अब एंड्रोजन करता क्या है, androgen is a hormone that promote the development of masculine characteristics. एक मेल के अंदर मेलनेस है ना, दस साल तक अगर आप, मैं बोलूं दो, एक लड़की ले लो एक लड़का ले लो और दोनों को गंजा कर दो, आठ नौ साल की उम्र है, दस साल की उम्र है, और दोनों को अंडरवियर पहना के ऐसे खड़ा कर दो, तो आप पहचान नहीं सकते हो कि लड़का कौन है लड़की कौन है।
कब पहचानने में आता है? जब उनकी प्यूबर्टी आती है, उनके अंदर हार्मोन्स निकलना शुरू होते हैं, तब उनकी बॉडी में चेंजेस आते हैं। लड़के के अंदर दाढ़ी मूछ आना शुरू हो जाती है, है ना, बॉडी थोड़ी सी बल्कि हो जाती है। तो ये सारे काम कौन करवा रहा है? एंड्रोजन करवा रहा है, ठीक है। Testosterone, testosterone also promotes men's libido, ठीक है ना, यानी कि androgen is hormone that promote the development of masculine characteristics, और जो टेस्टोस्टेरोन है आल्सो प्रमोट्स, अपना टेस्टोस्टेरोन अपना ये एंड्रोजन इसको कहते हैं, promotes men's libido, sexual drive, यानी कि जो सेक्स की जो इच्छा है उसको भी कौन प्रमोट करवाता है? ये एंड्रोजेंसी प्रमोट करवाते हैं। क्लियर हो गई, टेस्टिस की बातें सारी क्लियर है, ठीक है। आगे आते हैं अब स्क्रोटम को समझे जरा। स्क्रोटम देखो, टेस्टिस को देखोगे तो इस तरह से स्क्रोटम नीचे दिख जाएगा तुमको, ठीक है। इसको अगर हम कट करेंगे तो इसके अंदर दो टाइप की मसल्स होती हैं, एक बाहर की तरफ मसल्स होती है जिसे हम डार्टस मसल्स कहते हैं, और अंदर की तरफ एक मसल्स होती है जिसे हम क्रेमेस्टर मसल्स कहते हैं, ठीक है ना। और दोनों उसके बीच में, दोनों टेस्टिस के बीच में एक पार्टीशन होता है जिसको हम स्क्रोटल सेप्टम कहते हैं। दोनों टेस्टिस साथ में नहीं होती हैं, दोनों अलग अलग होती हैं, बीच में एक पार्टीशन रहता है। फिर अगर इस मसल्स को भी हटा दें तो अंदर हमको क्या दिख जाएगी? टेस्टिस दिख जाएंगी। टेस्टिस के अंदर ये स्पर्मेटिक कॉर्ड होती है, उसी कॉर्ड से सारी चीजें, ऑटोनोमिक नर्व, लिम्फेटिक वेसल्स और अपनी जो जितनी भी डक्ट्स वगैरह होती है वो सब इसी स्पर्मेटिक कॉर्ड से निकलती हुई बाहर निकलती है, ठीक है ना। तो ये ऐसे देखोगे, ठीक है, तो ऐसे दिखाई पड़ेगा फ्रंट से, सामने से। कट करेंगे थोड़ा सा तो अंदर दो मसल्स दिखाई पड़ेंगी, क्रेमेस्टर मसल्स और डार्टस मसल्स। और कट करेंगे तो हमको क्या दिख जाएगा, अंदर हमारा टेस्टिस दिख जाएगी, ठीक है। ये जो ऊपर से हमको ये टेस्टिस जब देखोगे सामने से, पेनिस को ऊपर कर दोगे तो ये जो एक इस, इस टाइप से लेयर दिखाई पड़ेगी, इसको हम रफे कहते हैं, ठीक है ना। क्लियर है। तो स्क्रोटम क्या है आओ देख लें। It is a loose pigmented, pigmented मतलब इसके ऊपर पिगमेंटेशन यानी कि ना डार्क सा रहता है ये। Pouch of skin for carrying testis, एक स्किन का पाउच है, ठीक है, जिसके अंदर टेस्टिस कैरी की जाती हैं, रखी हुई होती हैं। And internal, an internal scrotal septum, अंदर की तरफ एक इंटरनल स्क्रोटल सेप्टम पार्टीशन होता है। Divide the scrotum into two sacs, sacs मतलब पाउचेस, इनको दो खानों में डिवाइड कर देता है, वन फॉर ईच टेस्टिस। जो दो खाने होते हैं इसका मतलब एक खाने में एक टेस्टी रहेगी। द सेप्टम यानी कि partition is made up of subcutaneous layer and muscles called the dartos muscles. जो पार्टीशन बना होता है वो ये डार्टस मसल का ही पार्टीशन बना होता है, ठीक है।
दो मसल्स होती हैं, इनका नाम याद कर लेना। Scrotum help in maintaining the low temperature of testis, ये ध्यान रखिए। हमारी बॉडी का टेम्परेचर होता है 37 डिग्री, 37 डिग्री में स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा, इसीलिए कम से कम 2 से 3 डिग्री टेम्परेचर तक जब बॉडी से बाहर रहती है टेस्टिस तो उसका टेम्परेचर लगभग 35 34 डिग्री रहता है। उस टेम्परेचर, वो टेम्परेचर पर्याप्त होता है किसके लिए, स्पर्म के फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। तो 2 से 2.5 डिग्री टेम्परेचर कम रहता है then the normal body temperature which is necessary for spermatogenesis. और ये टेम्परेचर स्पर्मेटोजेनेसिस जो कि हम डिटेल में पढ़ेंगे, एक टॉपिक है हमारा, ठीक है ना, आने वाले जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा कि स्पर्म फॉर्मेशन कैसे होता है, दैट इज कॉल्ड स्पर्मेटोजेनेसिस। तो स्पर्म के बनने के लिए कम से कम 2 से 3 डिग्री टेम्परेचर बॉडी से कम होना चाहिए। अब in response to cold temperature, अब हुआ क्या, बॉडी से बाहर आ गया, अब ठंड है, ठंड होगी तो क्या होगा, बाहर का टेम्परेचर बहुत कम होगा तो भी दिक्कत है। तो उसका, उसमें क्या होता है, the cremaster and dartos muscle contract, ये दोनों मसल्स जो होती हैं ये कॉन्ट्रैक्ट कर जाती हैं। तो सर्दियों में तुम देखोगे, गर्मियों में जो स्क्रोटम होता है ऐसे लूज है ना, लूज से रहते हैं, है ना, लूज से रहेंगे, ऐसे लटकते से रहते हैं, और सर्दियों में ये कॉन्ट्रैक्ट करके सिकुड़ जाते हैं, टाइट से रहते हैं करके, ठीक है ना। तो सर्दियों में क्या हो रहा है, cremaster and dartos muscle contract कर जाती हैं। Contraction of the cremaster muscles move the testis closer to the body. अब वो सिकुड़न की वजह से टेस्टिस हमारी बॉडी से चिपक गई है, तो बॉडी से हीट ले रही है फिर वो, ठीक है, where they can absorb body heat, और इस प्रकार वो फिर से अपना टेम्परेचर वापस से 34 35 मेंटेन कर लेती है। क्लियर है, बात समझ में आ गई? स्क्रोटम की कहानी खत्म होगी, ठीक है। बात करते हैं एसेसरी डक्ट्स की, जो सहायक डक्ट्स होती हैं। तो देखो सिंपल सी कहानी क्या है, <clears throat> ये टेस्टिस है, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स, लोब्यूल्स ऊपर बताया था मैंने क्या होता है, खाने होते हैं। देन ये रेटेड रेटेड टेस्टिस है इधर पर, यहां से ये निकल रहा है और ये ऊपर क्या आ गया, एपिडी-, एपिडिडाइमिस, ये पूरा यहां से लेके यहां तक क्या है, एपिडिडाइमिस, ठीक है ना। एपिडिडाइमिस से फिर यहां से सिंगल डक्ट एक जो है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, वास डेफरेंस कहते हैं। वास डेफरेंस आगे जाकर के, ठीक है, वास डेफरेंस आगे जाकर थोड़ा सा ये मोटाई बढ़ती है इसकी, और यहाँ पर जाकर के ग्लैंड, मतलब यहाँ पर कॉमन दिखा दिया है सेमिनल वेसिकल ग्लैंड्स, ये ग्लैंड्स को छोड़ देते हैं अभी, ठीक है, ग्लैंड्स की बात बाद में करेंगे। फिर आगे अपना इसी को आगे करेंगे तो यहाँ पर छोटा सा एक पार्ट होता है जिसको हम लोग क्या कहेंगे, इजैकुलेटरी डक्ट, और आगे जाकर के ये किसमें आ गया, मिल गया यूरेथ्रा, जो पेनिस के अंदर पार्ट है। तो ये सारी डक्ट्स जो यहाँ से पूरी डक्ट्स आ रही हैं और ये यूरेथ्रा पूरा मिल करके जो यहाँ से फाइनली क्या है, ये बाहर निकालता है स्पर्म को। तो ये सारी डक्ट्स जो यहाँ से स्टार्ट होती हैं, वास डेफरेंस, इजैकुलेटरी डक्ट, ठीक है, एपिडिडाइमिस, ये सारी जो डक्ट का सिस्टम है इनको हम लोग क्या बोलते हैं, एसेसरी डक्ट्स कहते हैं। क्लियर है? कौन कौन आ गया इसके अंदर? Rete testis, vas deferens, epididymis and vas deferens.
Vas efferentia, vas deferens, okay, ये एफरेंशिया रेटे टेस्टिस और एपिडिडाइमिस को कनेक्ट करने के लिए जो डक्ट्स होती हैं उनको वास एफरेंशिया कहते हैं, और जो बाद में आता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, वास डेफरेंस कहते हैं। क्लियर है? नाम का थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। एक और चीज देख लो यहां पर, जो ये लास्ट का पार्ट होता है रेड कलर का रहता है, तो टिप होता है पेनिस का, उसको हम ग्लैंस पेनिस कहते हैं, और इसके ऊपर की जो स्किन जो इसको कवर करती है उसको हम लोग फोर स्किन कहते हैं, ठीक है ना। नाउ रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस की अगर हम बात करें तो रेटे टेस्टिस क्या है? It is an anastomosing network of tubules. मतलब रेटे टेस्टिस क्या है, बहुत ज्यादा एकदम कुचड़ मुचड़ मुचड़, बहुत ज्यादा एक नेटवर्क है ट्यूब्यूल्स का, that carries sperm from the seminiferous tubule to the efferent duct. तो रेटे टेस्टिस क्या है? रेटे टेस्टिस कुछ नहीं है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से एपिडिडाइमिस की तरफ ले जाने के लिए रास्ता है, ठीक है। स्पर्म को ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से एपिडिडाइमिस की तरफ लेके जाती है। नाउ वासा एफरेंशिया, वासा एफरेंशिया, ठीक है, यानी कि याली डक्ट है जो इन दोनों कनेक्ट करवा रही है। Rete testis connected to epididymis by the tubules called vasa efferentia. ये सब वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा बन सकता है कि वासा एफरेंशिया रेटे टेस्टिस और एपिडिडाइमिस को कनेक्ट कर रही है। क्लियर है? आगे आते हैं। एपिडिडाइमिस, ये इंपॉर्टेंट है, ये दो मार्क्स में अलग से पूछा जा सकता है। They are two highly coiled tubules, दो ट्यूब्स होती है बहुत ज्यादा आपस कॉइल हो जाती हैं, एक जैसे ये, एक जैसे ये, बहुत ज्यादा आपस में कॉइल होकर के इस तरीके से फिर पूरा कॉइलिंग कर लेती हैं। Which lies along the testis, ये टेस्टिस है ना, तो कॉइल होकर के पूरा टेस्टिस के अलोंग में ऐसे लाइज रह जाती हैं। From their upper end to the lower back side, है ना, ऊपर की साइड से लोअर की साइड तक, ठीक है। देख रहे हो ना, ये एक्चुअली ये देखो, ये, ये इस टाइप से होता है, ऊपर से लेके नीचे तक, अपर एंड से लोअर एंड की तरफ एपिडिडाइमिस जो है वो कवर करके रखती है। हेयर यहां पर क्या होता है, glycoprotein secreted for nourishing and maturation of spermatozoa. जो एपिडिडाइमिस है, यहां पर एक केमिकल जिसको हम ग्लाइकोप्रोटीन कहते हैं, ये निकलता है जो नरिश करेगा, न्यूट्रिशन देगा और मैच्योर करता है स्पर्मेटोजोआ, ठीक है। The process by which sperm acquire motility and the ability to fertile and ovum, ठीक है। तो मैच्योरेशन का मतलब क्या है, स्पर्मेटोजोआ का मतलब क्या होता है करके कि स्पर्म स्पर्मेटोजेनेसिस जब पढ़ेंगे तो वहां देखेंगे स्पर्मेटोजोआ, उसके बाद हमारा फाइनल क्या बन जाएगा, स्पर्म बन जाता है। तो उसको मैच्योरेशन, मैच्योर करना होता है, ताकि वो आगे जाकर के ओवम को फर्टाइल, उसको पेनिट्रेट करके वहां पर फर्टिलाइजेशन कर सके। तो जो मैचुरेशन का मतलब क्या होता है यहां पर कि जो एक प्रोसेस है जिस, जिसमें स्पर्म मोटिलिटी, उसके अंदर मोटिलिटी आ जाती है, हिलने डुलने की क्षमता आती है और क्षमता आती है फर्टिलाइज एंड ओवम, जो एग है ओवम है उसको आगे जाकर के क्या कर सके, फर्टिलाइज कर सके। वो प्रोसेस कहाँ होती है, एपिडिडाइमिस में होती है, ठीक है ना। जब हम लोग वो पढ़ लेंगे स्पर्मेटोजेनेसिस तो ये वाले पॉइंट और अच्छे से क्लियर होंगे। The epididymis also helps propel sperm into the ductus vas deferens. ये हेल्प करता है स्पर्म की कि वो आगे मूव कर जाए कहां, वास डेफरेंस में, ठीक है ना। तो ये आगे धक्का मारेगा तो वास डेफरेंस में क्या करेगा, स्पर्म आगे मूव कर जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद यहां से कौन स्टार्ट है, ये वास डेफरेंस स्टार्ट है। ओके, ड्यूरिंग सेक्सुअल, अच्छा ठीक है, क्या कह रहा है, पूरी बात क्या है, एपिडिडाइमिस हेल्प करता है प्रोपेल स्पर्म, स्पर्म को धक्का मारता है कि वो आगे वास डेफरेंस में बढ़ जाए। कब, ड्यूरिंग सेक्सुअल अराउजल, यानी कि during coitus, during sex, sex के दौरान ही उसको आगे बढ़ना है, वैसे नहीं बढ़ना है, ठीक है। बाय पेरिस्टाल्टिक कॉन्ट्रैक्शन, पेरिस्टाल्टिक समझते हो ना, जब हम लोगों ने डाइजेशन में सीखा था, इस तरह के वेव टाइप के मोशन होते हैं, धक्का मारता है। ऑफ इट्स स्मूथ मसल, वहां पर जो स्मूथ मसल्स है वो उसको धक्का मारती है स्पर्म को कि तुम आगे बढ़ो, अब निकलना है बाहर। हेयर स्पर्म्स आर स्टोर्ड, अगर आ, क्या कहते हैं क्वाइटस नहीं हो रहा है, सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं हो रही है और स्पर्म बन के रेडी है वहां पर, तो वो वहां पर क्या स्टोर रहते हैं few hour to a few days, कुछ घंटों से लेके कुछ महीनों तक या कुछ दिनों तक वहां पे स्टोर रहते हैं, टिल सेंट आउट, जब तक कि वो बाहर नहीं भेजे जाते हैं, है ना। बाहर कब भेजे जाएंगे, जब सेक्सुअल अराउजल या सेक्सुअल एक्टिविटी होगी, ठीक है। और जो बाहर भेजने की प्रक्रिया है स्पर्म का पेनिस के द्वारा बाहर निकलना, उसके लिए टर्म क्या इस्तेमाल होता है, इजैकुलेशन। क्या टर्म इस्तेमाल होता है, इजैकुलेशन। स्पर्म का सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान पेनिस से बाहर निकलना क्या कहलाता है, इजैकुलेशन। समझ लो, इसको बार बार नहीं बताऊंगा इस, ठीक है। स्पर्म नॉट इजैकुलेटेड, जो स्पर्म इजैकुलेट नहीं हुए हैं, बाहर नहीं निकले हैं, आर रीएब्जॉर्ब। ये बेटा मार्क कर लेंगे, बहुत जरूरी है बच्चों के अंदर, मिथ्या है खासकर मेल बच्चों के अंदर। कुछ लोग कहते हैं कि स्पर्म को निकलना जरूरी होता है वगैरह वगैरह, कुछ नहीं बेटा, सब गलत है। जो स्पर्म एक्स्ट्रा है, अगर आप सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं कर रहे तो हमारी बॉडी उसको वापस से रीअब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है ना, कुछ नहीं होता, ठीक है। Testis and epididymis together called testicles. Testis और एपिडिडाइमिस को एक साथ मिला करके हम लोग क्या कहते हैं, टेस्टिकल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, टेस्टिकल। आगे आते हैं वास डेफरेंस और डक्टस डेफरेंस, ठीक है। तो वास डेफरेंस और डक्टस डेफरेंस, इसकी बात करें, वास डेफरेंस क्या काम करता है, it receive a duct from seminal vesicles. अब सेमिनल वेसिकल क्या है हमारे पास, देखो यहां पर आगे डायग्राम होगा, ये देखो ठीक है, ये पीछे की तरफ का यूरिनरी ब्लैडर है, पीछे की तरफ का रास्ता है ये। तो यहाँ पे हम बात को थोड़ा समझते हैं। ये क्या आ गया मेरे पास, प्रोस्टेट, ओके। ये देखो ये सेमिनल वेसिकल है और ये वास डेफरेंस, ये वास डेफरेंस ये आ रही है, ये आ रही है वास डेफरेंस, और इसी वास डेफरेंस में आकर के सेमिनल वेसिकल जो ग्लैंड है वो अपना क्या है, सिक्रीशन छोड़ देती है, उसके अंदर जो लिक्विड होता है। यहीं पर आकर के तुम्हारे पास क्या है ये, दिस इज द प्रोस्टेट, ये भी आगे आकर के इसी में अपना सिक्रीशन छोड़ देती है। बात समझ में आ रही है? तो प्रोस्टेट और सेमिनल वेसिकल ने अपना सिक्रीशन यहां छोड़ दिया, और सबसे नीचे की तरफ कौन है, कॉपर्स ग्लैंड या बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, इसका मेन काम म्यूकस सिक्रेशन का होता है। देखेंगे अभी क्या मेन फंक्शन है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और देखो जहां पर आकर के दोनों मिल रही हैं तो यहां पर एक डक्ट जो क्रिएट हो जा रही है, ये देख पा रहे हो करके, सेमिनल वेसिकल इसमें आके मिल गई है और ये आ रहा है, तो ये जो पार्ट है कॉमन आ गया यहाँ पर, डेट इज इजैकुलेटरी डक्ट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इजैकुलेटरी डक्ट। ठीक है ना, ये ब्लैडर है, पीछे की तरफ का रास्ता है, ठीक है ना, पीछे की तरफ से ये देखो ये इस टाइप से, ठीक है ना, इंसान ऐसे उल्टा खड़ा है तो पीछे की तरफ से है ये, ठीक है, ये पीछे की तरफ का, क्योंकि पीछे की तरफ ही होता है सब कुछ ये। तो ये सारी बातें अगर क्लियर हो गई हैं तो इसको हम देखते हैं। तो वास डेफरेंस, तो ये क्या है, it receive duct from seminal vesicle, seminal vesicle से एक डक्ट आती है, इसमें मिल जाती है और ओपन इनटू यूरेथ्रा। फिर ये क्या होता है आगे जाकर के यूरेथ्रा, यहां से हमारा क्या स्टार्ट हो गया, यूरेथ्रा स्टार्ट हो गया, ठीक है ना। जो यूरेथ्रा यहां पाया जा रहा है प्रोस्टेट के अंदर, उसे हम लोग प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा कहते हैं। फिर ये बीच वाला होता है, इसे इंटरमीडिएट यूरेथ्रा कहते हैं। फिर आगे पेनिस में जो पाया जाता है उसे पेनाइल यूरेथ्रा कह देते हैं, ठीक है। ये भी क्या काम कर रहा है, स्टोर कर रहा है, नरिश कर रहा है, conduct sperm into urethra as ejaculating duct. तो ये स्टोर भी करता है, नरिश भी करता है और स्पर्म को आगे यूरेथ्रा की तरफ कंडक्ट भी करवाता है during sexual arousal. Functionally, function की बात करें, द डक्टस डेफरेंस, जो डक्टस डेफरेंस है, ये डक्ट है, convey sperm during sexual arousal. इसका मेन काम क्या है, जब सेक्सुअल अराउजल है, सेक्सुअल एक्टिविटी है, स्पर्म को लेके जाता है from epididymis towards the urethra, epididymis से यूरेथ्रा की तरफ पहुंचाने का काम करता है बाय पेरिस्टाल्टिक कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन होते हैं वही वाले पेरिस्टाल्टिक, लाइक द एपिडिडाइमिस, जैसे कि एपिडिडाइमिस में पेरिस्टाल्टिक कॉन्ट्रैक्शन हुए थे, उसी प्रकार के कॉन्ट्रैक्शन यहां होते हैं और वो स्पर्म को आगे ढकेलते हैं। द डक्टस डेफरेंस यानी कि वास डेफरेंस, ठीक है, also can store sperm for several month, यहां पे भी स्पर्म कई महीनों तक स्टोर हो सकते हैं।
Any stored sperm that are not ejaculated, अगर कोई स्पर्म स्टोर्ड है और सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं हुई है महीनों, तो वो क्या होते हैं वापस से इवेंचुअली आखिरकार अंततः रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं बॉडी के द्वारा। ठीक है, बात समझ में आ गई। Now ejaculatory duct, ejaculatory duct मैंने बताई थी जो आगे जाकर के ये क्या है, कॉमन डक्ट होती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये इजैकुलेटरी डक्ट है। सेमिनल वेसिकल और आ, इससे वास डेफरेंस वाली डक्ट जो आपस में मिल जाती है, तो कॉमन डक्ट जो बनती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, इजैकुलेटरी डक्ट बोल देते हैं। तो इसका काम क्या है, दे आर शॉर्ट, छोटी होती है और स्ट्रेट होती है, एंड फॉर्म्ड बाय कहा, कैसे बनती है, यूनियन ऑफ, यूनियन मतलब मिलने से, किसके मिलने से, vas deferens and duct of seminal vesicles. Seminal vesicle की डक्ट और उसके दोनों डक्ट मिल जाती है, कॉमन डक्ट जो होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, इजैकुलेटरी डक्ट कहते हैं। Where ejaculate is formed, ejaculate मतलब फाइनली वो स्पर्म जो अब आगे जाकर के निकलेगा बाहर। जब तक स्पर्म सेमिनल वेसिकल ग्लैंड, जो ग्लैंड है इसके बगल में, देखो समझाता हूं मैं, जो स्पर्म आ रहा है, ये जो सेमिनल वेसिकल ग्लैंड है ना हमारी, जो स्पर्म जब सेमिनल वेसिकल ग्लैंड जो इसके अंदर से अपना लिक्विड छोड़ती है, वो जब स्पर्म के साथ मिल जाता है तब जाकर के हमारा इजैकुलेट यानी कि जो पेनिस से बाहर निकलेगा स्पर्म वो तैयार होता है। ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसलिए सेमिनल वेसिकल की वजह से जो स्पर्म हमारा बाहर निकलता है उसको हम लोग कई बार सीमेन भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, सीमेन। ठीक है, तो कह रहा है वेयर इजैकुलेट यानी कि जो स्पर्म से, पेनिस से बाहर निकलेगा इजैकुलेट, वो तैयार हो जाता है, फॉर्म हो जाता है by mixing of sperm with secretion. Secretion मतलब जो सेमिनल वेसिकल छोड़ रहा है लिक्विड टाइप का ऑफ सेमिनल वेसिकल। तो सेमिनल वेसिकल का जो सिक्रीशन है, जो लिक्विड है और स्पर्म आपस में मिल जाते हैं और फाइनली हमारा इजैकुलेट, इसी, इसी इजैकुलेट को हम लोग क्या बोल देते हैं, सीमेन भी बोलते हैं। Now urethra, urethra open into tip of penis. ठीक है, हम लोग सब लोग देख ही रहे हैं, जो यूरेथ्रा है फाइनली कहाँ, जो पेनिस की टिप है यहाँ आकर के खुल जाती है, ओपन होती है जाकर के। It serve as the passage way for both semen and urine. ये सीमेन जो बताइए इजैकुलेट और यूरिन दोनों के लिए कॉमन रास्ता है। Epididymis, vas deferens and urethra transport sperm towards the urethral meatus और पैसेज। यूरेथ्रल मीटस जो लास्ट में पार्ट पाया जाता है, ठीक है ना, यहां पर नहीं है, जो एंड वाला पार्ट होता है उसको हम लोग यूरेथ्रल मीटस कहते हैं या रास्ता कहते हैं। They collectively called excretory genital duct, ठीक है ना, दे कलेक्टिवली कॉल्ड यानी कि एपिडिडाइमिस, वास डेफरेंस, यूरेथ्रा, क्योंकि यूरेथ्रा क्या कर रहा है, एक्सक्रीशन का काम कर रहा है, यूरिन को भी पास आउट कर रहा है, और जेनिटल मतलब हमारा रिप्रोडक्शन को लेके भी काम हो रहा है। तो ये तीनों को मिला करके हम लोग क्या बोल देते हैं, एक्सक्रीटरी जेनिटल डक्ट बोल देते हैं। क्लियर है?
अब एसेसरी ग्लैंड्स की बात कर लें, ग्लैंड्स यहाँ पर हमने देख ही ली है। एक सेमिनल वेसिकल है जो यहाँ से जो कहाँ से वास डेफरेंस आ रहा है, वास डेफरेंस में जो स्पर्म आ रहे हैं उसमें ये अपना सिक्रेशन छोड़ देती है। फिर दूसरी डक्ट क्या है, प्रोस्टेट है, और तीसरी डक्ट क्या है, बल्बोयूरेथ्रल या काउपर्स ग्लैंड है। ये तीन डक्ट है हमारे पास, बारी बारी से तीनों के फंक्शन देखते हैं। प्रोस्टेट इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा समझेंगे इसे। सेमिनल वेसिकल की बात करें, pair of seminal vesicles, pair होता है, एक ये रहा एक ये रहा, दो हैं, इसलिए क्या कहा गया है, pair. Pair of seminal vesicle joins vas deferens, ये वास डेफरेंस को आकर के ज्वाइन करती हैं यानी जुड़ जाती हैं टू फॉर्म इजैकुलेटरी डक्ट, और फाइनली क्या बनाती हैं, इजैकुलेटरी डक्ट बन जाता है। फिर secretion of seminal vesicle form 70% of semen, यानी कि लगभग जो स्पर्म आफ्टर सेक्सुअल एक्टिविटी जो स्पर्म बाहर आता है उसमें लगभग 70% जो होता है लिक्विड होता है वो सेमिनल वेसिल, वेसिकल का ही लिक्विड होता है, ठीक है। Okay, its secretion contain fructose, protein, mucus, citrus. इसके जो सिक्रीशन होता है उसके अंदर फ्रक्टोज, प्रोटीन, म्यूकस, सिट्रस तमाम चीजें होती हैं जो स्पर्म के लिए काफी हेल्पफुल रहती हैं। दूसरा जो ग्लैंड है वो है प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है। प्रोस्टेट के बारे में काफी तुम लोगों ने सुन रखा होगा, तो प्रोस्टेट को थोड़ा समझते हैं यहाँ पर। It is inferior to urinary bladder, उसके थोड़ा सा नीचे रहती है, इंफीरियर, ठीक है, and surround the prostatic urethra, और जो यूरेथ्रा है यानी कि जहाँ से यूरिन निकलेगी फाइनली, ठीक है ना, ये यूरिनरी ब्लैडर है, ये क्या है, यूरिनरी ब्लैडर है, यहाँ से यूरिन आ रही है, और इसी के जस्ट नीचे हमारा क्या है, प्रोस्टेट है, और ये यूरेथ्रा है, इसी यूरेथ्रा से आगे यूरिन भी पास होनी है, तो इसको इसने क्या कर रखा है, कवर कर रखा है, क्या कर रखा है, कवर कर रखा है, पूरा गोल कवर नहीं कर रखा है, एक तरह से, एक तरह से ये मान लो ये बीच में है, तो इस तरह से कवरिंग है इसके पास, ठीक है ना। तो हो क्या रहा है, the prostate slowly increase in size from birth to puberty. Puberty मतलब एक एज 13-14 साल की जब स्पर्म बनना शुरू हो जाते हैं, तो जन्म से लेकर के पवर्टी तक यू-, अ, जो प्रोस्टेट है वो थोड़ा थोड़ा बढ़ता रहता है। It then expand rapidly until the, until about age 30, उसके बाद लगातार फैलता है, ठीक है, पहले ग्रो करेगा फिर फैलेगा 30 एज तक। After which time its size typically remain stable, और 30 के बाद ये लगभग स्टेबल हो जाता है, फिर ना बढ़ेगा ना घटेगा। लेकिन जैसी ही एज आती है 45 की, व्हेन फर्दर इनलार्जमेंट में ऑकर, 45 के बाद प्रोस्टेट फिर से थोड़ी थोड़ी बढ़ने शुरू हो जाती है, इसीलिए कई बार लोगों को पेशाब में दिक्कत होती है प्रोस्टेट के बढ़ने की वजह से, पेशाब करने में, ठीक है ना, क्योंकि यूरेथ्रा जो है वो दब जाती है। When further enlargement may occur, constricting the urethra and interfering with urine flow, ठीक है ना। तो कुछ लोगों को देखा होगा जो हम लोग कहते हैं प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है, प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है, इसलिए पेशाब रुक रुक के होती है, जो थोड़े से बूढ़े लोग होते हैं, ठीक है, प्रोस्टेट का कई बार कैंसर भी हो जाता है।
ठीक है। द प्रोस्टेट सिक्रेट्स, अब प्रोस्टेट कर क्या रहा है, सिक्रेट करता है मिल्की स्लाइटली एसिडिक, एक मिल्की हल्का सा एसिडिक फ्लूइड जिसका पीएच कितना होता है about 6.5, that contains several substance, ठीक है ना, एक मिल्की दूध के टाइप का एक सब्सटेंस जो हल्का सा एसिडिक होता है वो सिक्रेट करता है, जिसके अंदर citric acid in prostate fluid is used by the sperm. कई सारे सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि एक सिट्रिक एसिड का यहाँ पर जिक्र कर रहा हूं मैं, इसके अंदर बहुत सारी चीजें पाई जाती हैं, लेकिन जो सिट्रिक एसिड होता है इसके अंदर प्रोस्टेटिक फ्लूइड के अंदर, जो कि स्पर्म के द्वारा यूज किया जाता है for ATP production via the Krebs cycle. Krebs cycle की हेल्प से क्या होता है, सिट्रिक एसिड का यूज करते हुए एटीपी को जनरेट करता है कौन, स्पर्म, जो आगे जाकर के उसके मोशन में हेल्प करेगा। It contain calcium, phosphate, citrate, तमाम चीजें इसके फ्लूइड में और पाई जाती हैं। Prostatic secretion make up about 25% of the volume of semen, ठीक है। टोटल जो स्पर्म बाहर निकल के आता है उसमें लगभग 70% कौन सा फ्लूइड था, सेमिनल वेसिकल का, 25% इसका है, तो 5% स्पर्म बचा। तो स्पर्म बहुत थोड़ा रहता है, लेकिन उसमें उसी उतनी सी क्वांटिटी के अंदर ही 200 से 300 मिलियन स्पर्म पाए जाते हैं। Okay, twenty five percent of volume of the semen and contribute to sperm motility and viability. और ये काम क्या है इनका, स्पर्म की मोटिलिटी और स्पर्म जिंदा रहे, वायबल रहे, इन दोनों में इस, इसका फ्लूइड क्या करता है, हेल्प करता है। क्लियर है बातें? अब आते हैं बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड और काउपर्स ग्लैंड, इसको काउपर्स ग्लैंड भी कहते हैं, ठीक है ना। याद है कहां पे थी बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड? ये रही नीचे की तरफ, है ना, सबसे नीचे की तरफ आ गई है। Okay, it is a pair of yellow pea shaped gland. ये ये भी जोड़े में होती है, दो होती हैं, पी शेप मटर के दाने के दाने के बराबर होती है। Their duct open into the spongy urethra. जिस यूरेथ्रा में, मतलब जो यूरेथ्रा आ रहा है और जहां पर ये नली आगे कनेक्ट हो रही है, तो उस पार्ट को हम लोगों ने क्या नाम दिया है, <coughs> स्पॉन्जी यूरेथ्रा बोला हुआ है। Its secretion has abundant mucus. ये जो निकालता है अपने अंदर से बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, इसमें म्यूकस होता है, चिपचिपा पदार्थ। म्यूकस क्या होता है, चिपचिपा टाइप का ना, जैसे नाक का फ्लूइड रहता है, ठीक है। मेन काम क्या है, फॉर ल्यूब्रिकेशन, क्योंकि ये ग्लैंड्स तभी एक्टिवेट होती है जब आप, आपकी बॉडी प्रिपेयर होती है, मतलब इंडिकेशन मिल जाता है कि आपकी बॉडी सेक्सुअल एक्टिविटी करने वाली है, तो बहुत सारा म्यूकस निकलना स्टार्ट हो जाता है, ये ग्लैंड एक्टिव हो जाती है, बहुत सारा म्यूकस निकलना स्टार्ट हो जाता है, जिससे क्या हो सके, ल्यूब्रिकेशन हो सके। लुब्रिकेशन का क्या बेनिफिट रहेगा, लुब्रिकेशन फॉर रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, जो रास्ता है यूरेथ्रा का वो पूरा कैसा हो जाता है, म्यूकस हो जाता है, थोड़ा सा अल्कलीन हो जाएगा, यानी कि वहां पे उसी यूरेथ्रा से क्या निकलती है, यूरिन भी निकलती है, जो कि क्या करती है, रास्ते को एसिडिक कर देती है। और एसिडिक जो एसिडिक नेचर होता है रास्ते का, वो स्पर्म के लिए खतरनाक होता है। तो एक तो उसको ठीक करता है, प्लस जो पेनिस की टिप होती है उसको जाकर के क्या करता है, चिकना कर देता है ये, जिससे कि क्या है, वेजाइनल पेनेट्रेशन आसान हो जाता है। ठीक है, तो abundant mucus for lubrication of reproductive tract, ठीक है, it lubricate the end of the penis, penis का जो एंड होता है, टिप होता है, उसको भी लुब्रिकेट कर देता है, and the lining of the urethra, और जो अंदर यूरेथ्रा के जो परत है उसको भी क्या कर रहा है, लुब्रिकेट करता है, जिसकी वजह से decreasing the number of sperm damage during ejaculation. जब इजैकुलेशन के समय यूरेथ्रा से स्पर्म बाहर निकलते हैं तो कम से कम डैमेज हो, डैमेज किसकी वजह से, यूरिन के जो एसिडिक नेचर, जो भाई यूरिन पास हुई है ना यूरेथ्रा से, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ यूरिन का क्या रह गया होगा, पार्ट रह गया होगा, जिसकी वजह से वो वाला हिस्सा कैसा हो गया, एसिडिक हो गया, तो स्पर्म डैमेज हो सकते हैं। Now it also neutralizes the acids of the urethra from remains of urine. जो यूरिन रह जाती है यूरेथ्रा में, जिसकी वजह से यूरेथ्रा एसिडिक हो जाती है, उसको भी क्या करता है, ये न्यूट्रलाइज कर देता है। It produced before ejaculation, ejaculation से पहले प्रोड्यूस होता है ये। Some males release a drop और two of this mucus upon sexual arousal. कुछ जो मेल होते हैं उनमें क्या होता है, जब उनको पता, बॉडी को फील हो जाता है कि अब सेक्सुअल एक्टिविटी होने वाली है, तो म्यूकस उनमें कई बार इतना ज्यादा निकलता है कि एक आध बूंद, अ, पेनिस से बाहर आ जाती है। ठीक है, नॉर्मल है वो, ठीक है, इरेक्शन के टाइम एंड इरेक्शन है ना, पेनिस इरेक्ट हो चुका है, इसकी एक आध बूंद बाहर आ जाती है। The fluid does not contain sperm cell, ठीक है, वो जो म्यूकस बाहर आता है उसके अंदर स्पर्म सेल्स नहीं होते हैं। क्लियर होगी बातें, ठीक है, आगे आते हैं। नाउ सीमेन, सीमेन मैंने क्या बताया था, फाइनली जो आफ्टर सेक्स जो फ्लूइड बाहर निकलता है, जिसको हम स्पर्म बोल देते हैं, उसको हम लोग सीमेन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सीमेन। सीमेन का मतलब सीड है ना, तो गाँव वगैरह में कई बार हम लोग उसको सुना होगा, लोग बीज भी बोल देते हैं। ठीक है, is a mixture of sperm and seminal fluid. Semen है किसका मिक्सचर है, स्पर्म का, सेमिनल फ्लूइड का, and a liquid that consist of the secretions of the seminiferous tubules. ठीक है ना, जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जहाँ स्पर्म बना था वहाँ का थोड़ा बहुत फ्लूइड होगा, वो भी उसके अंदर पाया जाता है। Now seminal vesicle, prostate and bulbourethral gland, ये सब का फ्लूइड भी उसके अंदर थोड़ा बहुत पाया जाता है। ठीक है, आगे आते हैं। Okay, the volume of semen in typical ejaculation is 2.5 to 5 ml। एक बार में जो स्पर्म बाहर निकलता है किसी मेल से, वो लगभग 2.5 एम एल से 5 एम एल तक होता है, विद 50 से 150 मिलियन स्पर्म पर एम एल। 5 एम एल है, एक एम एल में 50 एम एल है, तो 5 एम एल में कितना होगा आइडिया लगा लो, ठीक है ना।
When the number falls below 20 million per ml, अगर यही नंबर 20 ml पर ml से नीचे गिर जाएगा, the male is likely to be infertile. तो वो जो मेल होगा वो कैसा हो जाएगा, इनफर्टाइल हो जाएगा, यानी कि बच्चे पैदा करने की क्षमता उसकी गिर जाएगी अगर 20 मिलियन पर ml से नीचे रह जाएंगे स्पर्म की क्वांटिटी। क्लियर हो गया यहां तक? चले आगे। अब देखो यहां पर <clears throat> ये जो क्वांटिटी तुम्हें याद रखनी है, जो कई बार होता है करके कि क्यों इनफर्टिलिटी, जो मैरिड कपल होते हैं क्यों वो कई बार इनफर्टाइल रह जाते हैं, तो उसमें एक रीजन ये है, कई सारे कारणों में से एक कारण हमारे पास ये है, ठीक है, कई सारे कारणों में से एक कारण ये है। अब बात करें आगे, द प्रोस्टेटिक सिक्रेशन, सेमिनल है ना, दो ग्लैंड, तीन ग्लैंड है टोटल, सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड। तो अब बात करें प्रोस्टेटिक सिक्रेशन की, जो प्रोस्टेटिक सिक्रेशन है give semen a milky appearance. जो यहां से जो फ्लूइड निकलेगा प्रोस्टेट ग्लैंड जो अपने अंदर से सिक्रीशन या फिर यूं कह लो कि जो फ्लूइड बाहर निकालता है, उसकी वजह से जो सीमेन होता है उसको मिल्की अपीयरेंस, जो दूधिया कलर का अपीयरेंस होता है वो उसको वहां से आ, मिलता है। And fluids from the seminal vesicles and bulbourethral gland, और जो फ्लूइड सेमिनल वेसिकल और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड से निकलता है give it a sticky consistency, यानी कि जो चिपचिपापन आता है, स्पर्म को कभी टच करोगे, जो सीमेन बाहर आता है बॉडी से, उसको कभी टच करोगे तो चिपचिपा सा रहता है। तो चिपचिपापन किसकी वजह से आता है? जो सेमिनल वेसिकल और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड से जो सिक्रीशन निकलता है, सिक्रीशन मतलब जो फ्लूइड निकलता है और स्पर्म के साथ मिक्स होता है, उसकी वजह से इसमें क्या आता है, स्टिकी अपीयरेंस। क्लियर है? सेमिनल फ्लूइड की बात करें तो seminal fluid provides sperm with transportation medium. तो मेन काम क्या है सेमिनल फ्लूइड का कि वो एक तरह से स्पर्म को चलने के लिए एक मीडियम प्रोवाइड करता है, क्योंकि कोई मीडियम जैसे कि हमको अगर तैरना है तो पानी चाहिए, तो वो एक तरह का मीडियम प्रोवाइड करता है, इसमें स्पर्म क्या करेगा, तैरेगा, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करवाएगा स्पर्म के लिए, and protection from the hostile acidic environment of the male urethra. और साथ साथ में जो मेल का यूरेथ्रा है जहां पर एक डेंजर एनवायरनमेंट होता है स्पर्म के लिए, क्योंकि वहां से यूरिन वगैरह पास होती रहती है, तो उससे भी उसको प्रोटेक्ट करता है। And the female vagina, and even sperm के आसपास जो सेमिनल फ्लूइड रहता है जब वो फीमेल वेजिना में एंटर कर जाता है, ठीक है, तो उसकी वेजिना में भी कई सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो स्पर्म को किल कर देते हैं, तो उससे भी उनको बचाता है। Now the presence of blood in semen, अब ये क्या चीज आ गई, यहां तो कहानी अलग होगी, ये एक डिजीज है। अगर सीमेन में सपोज ब्लड आ रहा है, इसको हम लोग कहते हैं हीमोस्पर्मिया, ये एक तरह की बीमारी होती है, ठीक है। In most cases it is caused by inflammation of the blood vessels lining the seminal vesicles, ये नहीं है यहां पर। तो जो ब्लड आता है कई बार वो किसकी वजह से आता है, सेमिनल वेसिकल्स में जो ब्लड की सप्लाई हो रही थी वहां पे इन्फ्लेमेशन वगैरह हो जाता है, वहां पे थोड़ी सी इन्फेक्शन हो जाता है। It is usually treated with antibiotic और ये ठीक भी हो जाता है। यानी कि अगर किसी को इनकेस स्पर्म में अपने ब्लड दिखाई पड़ता है तो डरने की जरूरत नहीं है, छोटी सी कंडीशन है, डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो एंटीबायोटिक दे देगा और वो ठीक हो जाएगा। तो ये जो लाइन है बेटा, ये एक तरह से कहीं ना कहीं नॉलेज पर्पज से है, ठीक है, और साथ में एक्स्ट्रा में लिख भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब लास्ट में जो हमारा सपोर्टिंग स्ट्रक्चर आता है पेनिस, ठीक है, पेनिस सबको पता है, टेल जो उसका एंड होता है, पेनिस का मतलब होता है टेल, ठीक है ना, रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जो टेल है, ठीक है। कंटेन्स द यूरेथ्रा, इसके अंदर क्या होता है, यूरेथ्रा होता है, एंड is a passage वे, और यह क्या है, रास्ता है फॉर द इजैकुलेशन। इजैकुलेशन बता चुका हूं मैं, इजैकुलेशन ऑफ सीमेन, सीमेन के इजैकुलेट निकलने के लिए रास्ता है, and the excretion of urine, और साथ साथ में यूरिन को भी पास करवाता है। कैसा है, it is cylindrical in shape, देख सकते हैं हम लोग ये कैसा है, सिलिंड्रिकल शेप का है, and consist of a body. और अगर हम इसके पार्ट की बात करें तो इसके पास क्या-क्या चीजें पार्ट मौजूद हैं, ठीक है, तो इसके पास बॉडी है, यानी कि जो पूरा स्ट्रक्चर है बॉडी कहलाएगा। ग्लैंस पेनिस, ये जो आगे का पार्ट होता है इतना, ठीक है ना, this is the glans penis, ठीक है। एंड अ रूट, जब पीछे की तरफ जहां पे ये जुड़ा होता है वो क्या कहलाता है, रूट कहलाता है, ठीक है ना। तो तीन पार्ट है इसके, एक पूरी होगी मेन बॉडी, ग्लैंस पेनिस, और पीछे की तरफ अभी एक और स्ट्रक्चर देखेंगे हम लोग इसका, जो उसको क्या कहलाएगा, रूट कहलाता है, ठीक है। ये देखो जहां पर ये इस तरह से रूट ऑफ पेनिस, ठीक है ना, तो ये जो पार्ट आ जाता है ये वाला जहां से जुड़ा हुआ है, ये क्या आ जाएगा, रूट ऑफ पेनिस आ जाएगा। इसमें ये भी काउंट हो जाता है तुम्हारा एक तरह से इतना हिस्सा। क्लियर है बातें, उसको देखेंगे अभी, यहां पे आते हैं। ओके, तो आगे बात करें अगर हम लोग, तो ये क्या कह रहा है, the body of penis is composed of, जो बॉडी पेनिस की जो बॉडी है इसको समझ ले बेटा, काफी इंपॉर्टेंट है। Body of penis is composed of three cylindrical masses, तीन सिलेंड्रिकल आकार के मासेस होते हैं, ठीक है। कौन कौन से मासेस हैं वो, एक ये रहा, दो और ये तीन, ठीक है ना। ये इस तरह से लंबे लंबे, यानी कि अगर आप इसको पेनिस को कट करेंगे तो तीन इस तरह से आपको सिलेंड्रिकल शेप के मासेस दिखाई पड़ेंगे जो उसके अंदर से गुजरते हैं, ठीक है। मासेस मतलब टिश्यूज, सेल्स और टिश्यूज के बने हुए मांस का टुकड़े, मतलब मांस का बना हुआ सिलेंड्रिकल शेप का मांस होता है, ठीक है। अब आगे बात करें, is surrounded by fibrous tissue called tunica albuginea, ठीक है ना। सबके जो बाहर की तरफ जो सराउंडिंग होती है वो ट्यूनिका एल्बुजिनिया की होती है, जो बाहर की तरफ इनकी सराउंडिंग रहेगी उसको हम लोग क्या कहेंगे, tunica albuginea. Now the two dorsolateral masses, dorsolateral, dorsal और लेटरल आजू बाजू, ठीक है ना, are called corpora cavernosa penis.
कॉर्पोरा कैवर्नोसा, टू आजू बाजू, दो आजू बाजू में होते हैं, एक नीचे की तरफ होता है, ठीक है ना। तो इसको आ, क्या कहते हैं हम लोग, कॉर्पोरा कैवर्नोसा कहते हैं। द स्मॉलर मिड वेंट्रल, जो बीच में छोटा सा पाया जाता है नीचे की तरफ, ठीक है, mass the corpus spongiosum, the corpus spongiosum, ठीक है। नाम बेटा याद कर लेना, नाम से क्या होगा, कॉर्पस स्पॉन्जियोसम के अंदर से ही कौन गुजर रहा है, यूरेथ्रा गुजर रहा है। ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। Corpus spongiosum penis contain the spongy urethra and keep it open during ejaculation, ठीक है ना। इसके अंदर से यूरेथ्रा गुजरती है और इसको ये ओपन रखता है किस समय, इजैकुलेशन के समय पे। The distal end of corpus spongiosum penis, जो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम का डिस्टल एंड है, is slightly enlarge acorn shape region called the glans penis. जो डिस्टल एंड इसका ये भाई जहां शुरुआत यहां से होता है और डिस्टल आखिरी में यहां चला जाता है। तो क्या कह रहा है ये, ये जो है अपना डिस्टल एंड है स्लाइटली इनलार्ज, ये थोड़ा सा देख सकते हैं हम लोग यहां पर, ओके, ये यहां तक गया, फिर उसके बाद ये हल्का सा बड़ा हो जाता है, स्लाइटली इनलार्ज। तो देख सकते हैं ये वाला पार्ट यहां से लेके यहां तक है और ये यहां ये है, तो हल्का सा बड़ा हुआ जो पार्ट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्लैंस पेनिस कहते हैं। Its margin is the corona, ठीक है, जो उसका मार्जिन होते हैं, ये जो मार्जिन होते हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं, कोरोना कहते हैं, ठीक है। ये एकॉन शेप होता है, शेप इसका कैसा है, एकॉन शेप का, ऐसे नुकीला शेप का रहेगा। The distal urethra enlarges within the glans penis, जो यूरेथ्रा का आखिरी हिस्सा होता है यहां पर वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है यूरेथ्रा, ठीक है ना, जो उसकी ओपनिंग होती है penis, it's okay, the distal urethra enlarges within the glans penis, glans penis के अंदर जो यूरेथ्रा होता है थोड़ा सा आखिरी में आकर के यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, ठीक है, <coughs> and form terminal slit like. तो अगर तुम लोग देखोगे जो पेनिस का एंड होता है जहां से यूरिन पास होती है, तो वहां पे तुमको ऐसा लगेगा जैसे कि नहीं कट मारा गया है, है ना, पूरा जैसे पेनिस है, मान लो ये पूरा शेप है, आगे से तुम लोगों को ऐसे दिखाई पड़ रहा है, तो आगे ऐसा कट, इस कट के लिए वर्ड इस्तेमाल होता है स्लिट, एक कट टाइप का दिखाई पड़ता है, गोल नहीं दिखाई पड़ेगा, ऐसा लगेगा कट लगा हुआ है, ठीक है ना। तो जो यूरेथ्रा होता है आखिरी में जाकर के स्लिट लाइक ओपनिंग, एक कट की तरह ओपनिंग होती है, the external urethral orifice, orifice मतलब छेद, तो यही जो होता है यूरेथ्रा का आखिरी एंड होता है जो कि स्लिट लाइक होता है और बाहर की तरफ आकर के ये खुल जाता है। तो तमाम बातें हैं यहां पर, क्या चीज कैसी है। ओके, आगे आते हैं। Now covering the glans penis in an uncircumcised penis, ठीक है। अनसर्कमसाइज्ड मतलब, सर्कमसाइज का मतलब क्या होता है, सर्कमसाइज का मतलब होता है जो पेनिस के ऊपर ठीक है ना, ये जो स्किन होती है, है ना, ग्लैंस पेनिस के ऊपर, इस स्किन को हम लोग क्या करते हैं, कट कर देते हैं। कट करने के बहुत सारे रीजन है। आ, कहीं पर धार्मिक रीजनों से भी इस वाले हिस्से को, ये जो ऊपर का स्किन वाला हिस्सा कट कर दिया जाता है। कई बार मेडिकल कंडीशंस की वजह से भी, यानी कुछ डिजीज की वजह से भी कट किया जाता है। ठीक है, अभी उसका सर्कमसाइजन के बारे में थोड़ा बताऊंगा मैं। चलो बात आगे तो पहले इसी को पढ़ लेते हैं। तो सर्कमसाइजन मतलब क्या होता है, टू कट अराउंड। जो ग्लैंस पेनिस का हिस्सा है, किसका हिस्सा है, देखो कोरोना, जो किनारे वाले हिस्से होते हैं इसको कोरोना कहते हैं। ये ग्लैंस पेनिस, इसके ऊपर जो स्किन की कवरिंग आती है उस कवरिंग को काट दिया जाता है, ठीक है ना। ठीक है, इसी कवरिंग को हम लोग फोर स्किन या प्रीप्यूस भी कहते हैं। तो जब इसको काट दिया जाता है, उस काटने के लिए इंग्लिश का वर्ड क्या है, circumcise. Is a surgical procedure, ये एक सर्जिकल प्रोसीजर है in which part of और द एंटायर प्रीप्यूस, या तो उसका कुछ हिस्सा या पूरा का पूरा यहां से लेके यहां की जो पूरी स्किन उसके ऊपर आगे कवर करती है वो पूरे काट के हटा दी जाती है। It is usually perform several day after birth, ये जन्म के कुछ दिनों के बाद किया जाता है। एंड is done for social, और ये क्यों किया जाता है, सोशल, कल्चरल, रिलीजियस, ठीक है, एंड मेडिकल रीजंस। कई सारे कारण है, कुछ धर्मों में ये कल्चर है, रिलीजन है, सोशल रीजन भी है, और साथ साथ में मेडिकल रीजन भी होते हैं। कई बार काटने के इन्फेक्शन वगैरह रहता है तो उस केस में ज्यादा होता है तो कट कर दिया जाता है। Although most health care professional find no medical justification for circumcision, बहुत से जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल वो कहते हैं कि इसका कोई फायदा नहीं काटने का, बट सम फील that, कुछ लोगों को लगता है it has benefit such as lower risk of urinary tract infection. ये भी रिसर्च में पाया गया है कि क्योंकि जो यूरिन आती है ना वो इसी स्किन के वजह से क्या रहती है, रह जाती है वहां पे आसपास, तो इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ते हैं। तो वो लोग कहते हैं कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ जाते हैं अगर ये स्किन रहेगी, स्किन हटा दी जाएगी तो यूटीआई की इन्फेक्शन नहीं होगा ज्यादा। Protection against penile cancer, penile cancer के चांस भी घट जाते हैं। And possibly a lower risk of for sexually transmitted disease, ठीक है ना, और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज के लिए भी जो रिस्क होती है वो कम हो जाती है। इंडीड, सच में अगर सच में माना जाए, studies in several African villages have found lower rates of HIV infection among circumcised man. ये पाया गया है अफ्रीकन विलेज में कि जो सर्कमसाइज्ड मैन थे अफ्रीका विलेज में, जिन्होंने ये कट करके सर्कमसाइज करके हटा दिया गया था, उनके अंदर एचआईवी इन्फेक्शन नहीं पाया गया है, ठीक है। तो ये सर्कमसाइजन वर्ड है, थोड़ा सा नॉलेज पर्पज से भी था, बहुत से लोगों को रहता है कि क्या है ये चीज क्या है, तो उस पर्पज से इस टॉपिक को डाला। ओके, तो covering the glans penis in an uncircumcised penis, अगर पेनिस अनसर्कमसाइज्ड है, स्किन को काट के हटाया नहीं है, इज लूजली फिटिंग प्रीप्यूस और फोर स्किन, तो उसको हम लोग प्रीप्यूस या फोर स्किन कहते हैं। द इंसर्शन, इंसर्शन मतलब घुसना, the insertion of the erect penis, जो पेनिस इरेक्ट है, है ना, टाइट है, पेनिस इरेक्ट है, इरेक्ट मतलब खड़ा हुआ है, into the vagina is called heterosexual सेक्सुअल इंटरकोर्स और कॉइटस, ठीक है ना। तो ये कॉइटस वर्ड आएगा, सिंपल सी वर्ड है कि जो इंसर्ट करते हैं पेनिस को वेजाइना के अंदर, उसके लिए टर्म क्या इस्तेमाल होता है, इंटरकोर्स या कॉइटस, सेक्सुअल इंटरकोर्स और कॉइटस। तो ये टर्म याद रखेंगे, कहीं ना कहीं इस्तेमाल होता रहेगा। क्लियर है बातें। फिर यहाँ पे वही सारी कहानी है, सारी बातें डायग्राम में बताया हुआ है। ये तीन पार्ट हैं, ये पीछे वाला पार्ट है, नॉट सो इंपॉर्टेंट। यहाँ पे प्रीप्यूस वाला टर्म दिखाना था मेरे को, क्या चीज होती है। सर्कमसाइजन ऑफ वर्ड क्लियर हो गया होगा, काफी इसको लेकर के जो मन में शंकाएं होंगी वो भी दूर हो गई होंगी। आगे आते हैं, functions of male reproductive system. ये क्वेश्चन दो मार्क्स में बिल्कुल आ सकता है। The testis produce sperm and the male sex hormone testosterone. Testis का काम क्या है? स्पर्म प्रोड्यूस करना और मेल सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करना। द डक्ट्स ट्रांसपोर्ट, जो डक्ट होती है वो ट्रांसपोर्ट करती हैं, स्टोर करती हैं और हेल्प करती हैं in maturation of sperm, sperms के मैच्योरेशन में। द एसेसरी सेक्स ग्लैंड, जो तीन ग्लैंड्स थी कौन कौन सी हैं? सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट और bulbourethral. Secrete most of the liquid portion of semen. Semen का ज्यादातर पोर्शन इन्हीं का होता है। The penis contain the urethra, a passageway for ejaculation of semen and excretion of urine. Penis के अंदर यूरेथ्रा होता है जो कि क्या रास्ता है इजैकुलेशन के लिए और यूरिन के लिए, ठीक है ना। तो ये इसके फंक्शंस हैं जो तुम लोग याद कर लोगे। तो ये अपना मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट खत्म हो जाता है और यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं Female reproductive system, ठीक है। जहां पे कोई चीज लगती है कि समझ में तो आ गई लेकिन थोड़ा और समझना तो उसको रिपीट कर लेना बेटा, पॉज करके वीडियो को तुरंत वहीं पे रिपीट कर लेना, ठीक है ना। चलो आते हैं Female reproductive system की बात करें तो सबने ये स्ट्रक्चर देखा होगा, तो यहां थोड़ा सा हम लोग इसको जिक्र करें अगर, तो देखो क्या होता है, स्टार्टिंग कहां से होती है, सबसे बाहर की तरफ हमको क्या दिखाई पड़ता है, वेजिना दिखाई पड़ता है, ठीक है। वेजिना के अंदर जाकर के एक छोटा सा इतना पार्ट कर लें अगर हम लोग, तो ये होता है सर्विक्स, ठीक है ना। इसको हम लोग क्या कहते हैं, सर्विक्स कहते हैं। सर्विक्स के अंदर ये वाला हिस्सा जो है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं यूट्रिन कैविटी और यूट्रस बोल देते हैं, ठीक है। फिर ये अपने पास क्या है, फेलोपियन ट्यूब, और इसी फेलोपियन ट्यूब को ही हम लोग यूट्रिन ट्यूब भी बोलते हैं। जैसे डक्ट्स होती है ना तो यूट्रिन ट्यूब भी बोल दिया जाता है। आखिरी में ये किससे कनेक्टेड है, फिम्ब्रे की हेल्प से ओवरी से कनेक्टेड है, ओवरी, यूट्रस और पूरा स्ट्रक्चर और डिटेल में देखेंगे। तो फिलहाल इसके main main part vagina, cervix, ये बीच में कैनाल है तो सर्वाइकल कैनाल, इसे बर्थ कैनाल भी कहते हैं, ठीक है। फेलोपियन ट्यूब या यूट्रिन ट्यूब, यूट्रस और ओवरी। एक मोटा मोटा स्ट्रक्चर दिमाग में आ गया। इसको बनाने का सिंपल तरीका बता दूं, तुम लोग क्या करोगे एग्जाम में, ऐसे करोगे, ठीक है, और ऐसे करोगे, ऐसे करोगे, ऐसे करोगे, ठीक है ना, और इसको ऐसे घुमा दोगे, ऐसे कर दोगे और ये ओवरी बन जाएगी, ठीक है। थोड़ा सा अच्छा सा कर देना, ऐसे कर दोगे और ये ओवरी बन जाएगी। बाकी नेम मेंशन कर दोगे, यहाँ पे इसकी तीन लेयर होती हैं, ठीक है, वो दिखा दोगे। तो इस तरह से एक मोटा मोटा स्ट्रक्चर बनके तैयार हो जाएगा। क्लियर है? चलें आगे, ठीक है ना, आगे आते हैं। The organ of the female reproductive system. अगर हम Female reproductive system के ऑर्गन्स की बात करें तो यहाँ पे कौन-कौन आता है? ओवरीज, इसको हम लोग क्या कहते हैं? Female गोनेड्स भी कहते हैं। The uterine और फेलोपियन ट्यूब्स, दोनों का मतलब एक ही है, यूट्रिन ट्यूब कह लो या फेलोपियन ट्यूब्स कह लो, और ओविडक्ट्स, इसको हम लोग ओविडक्ट्स भी कहते हैं। तीनों नाम ध्यान रखना, फेलोपियन ट्यूब, यूट्रिन ट्यूब और oviducts. The uterus, the vagina and external organs. Uterus, ये uterus, vagina and the external organ, जो बाहर के ऑर्गन्स है, which are collectively called vulva और प्यूडेंडम। इसके अंदर अपना लेबिया मेजोरा, लेबिया माइनोरा देखेंगे अभी उसको हम लोग, जो एक्सटर्नल ऑर्गन है क्या क्या है, ठीक है। The mammary glands are considered, ठीक है ना, मतलब कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कौन कौन आ गया हमारे पास? ओवरीज आ गई हैं, यूट्रिन ट्यूब आ गया है, यूट्रस आ गया है, वेजिना आ गया है और एक्सटर्नल ऑर्गन्स आ गए हैं, जिसको कि हम लोग वल्वा कहते हैं। मेमोरी ग्लैंड्स, मेमोरी ग्लैंड्स जो ब्रेस्ट में पाई जाती हैं, जो मिल्क प्रोड्यूस करती हैं, are considered part of both the integumentary system, यानी कि हमारे स्किन का सिस्टम भी है, and the female reproductive system का भी पार्ट माना जाता है, ठीक है, कनेक्टेड है क्योंकि। अब gynaecology is the specialised branch of medicine concerned with the diagnosis and treatment of disease of the female reproductive system. तो गायनेकोलॉजी वर्ड सुना होगा तुम लोगों ने, जो गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं, यानी कि Female reproductive system को लेकर के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनकी जो ब्रांच है मेडिसिन में, एमबीबीएस वाला जो बंदा होगा उसको एक अलग से ब्रांच फॉलो करनी पड़ती है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? गायनेकोलॉजी। और उस इंसान को क्या कहा जाता है? गायनेकोलॉजिस्ट कहा जाता है। क्लियर है? तो ये बात, अच्छा जितने पार्ट्स हैं परेशान ना हो, ये सारे पार्ट्स मैं दिखाऊंगा, कुछ पार्ट्स दिखा दिए, बाकी पार्ट्स पूरे एक्सप्लेन करता हुआ दिखाता हुआ चलूंगा मैं। अब थोड़ा सा आगे आते हैं, अब समझो थोड़ा सा, ये देखो, ठीक है, थोड़ा सा और स्ट्रक्चर डिटेल में लेते हैं। जो एक्सटर्नल पार्ट, ये कौन सा, ये क्या है? वेजिना, ठीक है, एक्सटर्नल ओपनिंग बाहर की तरफ, ठीक है, जिस तरीके से हमारा रिप्रोडक्टिव male के अंदर यूरेथ्रा बाहर जाके ओपन होता था, वैसे ही यहां पर कौन है? वेजिना ओपन होता है। यहां पर कौन आता है? पेनिस आता है, पेनिस इंसर्ट होता है और यहां पर क्या रिलीज कर देता है?
स्पर्म रिलीज कर देता है। स्पर्म चलते हुए यहाँ से और फिर यहाँ से अंदर होते हुए यहाँ आते हैं, यहाँ पे अगर एग होगा वो यहाँ आ जाएगा और फिर फर्टिलाइजेशन होता है। तमाम पूरी प्रोसेस है, समझेंगे इसे बारी बारी से, ठीक है। तो ये कट करके दिखाया हुआ है। तो जो यूट्रस होता है ना बेटा, इसकी तीन लेयर होती हैं, समझेंगे ही बाद में जब हम लोग पढ़ेंगे क्या मेंस्ट्रुएशन साइकिल वगैरह देखेंगे तो वहां पे तीन लेयर पाई जाती हैं, सबसे ऊपर, फिर ये बीच वाली और फिर ये सबसे अंदर वाली, ठीक है ना। तो ये सबसे अंदर वाली कौन सी होती है? एंडोमेट्रियम। फिर ये होती है मायोमेट्रियम, अभी और डिटेल में आएगा, ठीक है। ये शायद होती है पेरीमेट्रियम, सबसे आउटर वाली होगी वो पेरीमेट्रियम। मायोमेट्रियम में कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, एंडोमेट्रियम ये वही लेयर है जो ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन क्या होती है, एज अ ब्लीडिंग के तौर पे बाहर आ जाती है। खैर आगे आते हैं। एक्चुअल में जो येलो डायग्राम था वहां से एक चीज क्लियर नहीं हो रही थी कि ये ओवरी आकर के ऐसे दिख रही है केवल, लेकिन जो एक्चुअल में ओवरी होती है इसको सपोर्ट मिला हुआ होता है, ठीक है। जैसे कि ओवरियन लिगामेंट ये यहां से डायरेक्ट जुड़ी हुई है, देन राउंड लिगामेंट या फिर यूं कह लें कि ब्रॉड लिगामेंट, ये ब्रॉड लिगामेंट है, इसके साथ यहाँ अटैच है, और सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ ओवरी ये पीछे से आकर के इस ओवरी को क्या कर रही है, पकड़ी हुई है। तो एक, दो और तीन, तीन जगहों से ओवरी को पकड़ा हुआ है, तो ओवरी वहीं के वहीं रहती है, हिलती डुलती नहीं है। क्लियर है? अच्छा, कॉर्पस ल्यूटियम वगैरह ये सब चीजें पढ़ेंगे हम लोग कब, जब हम लोग स्पर्मेटोजेनेसिस वगैरह पढ़ेंगे तो वहाँ ऊजेनेसिस पढ़ेंगे तो वहाँ क्लियर हो जाएंगी सारी चीजें। ये डेवलपिंग फॉलिकल अभी यहाँ पर ये सब बातें नहीं करेंगे। क्लियर है? तो फिलहाल हमें समझना था ब्रॉड लिगामेंट को, सस्पेंसरी लिगामेंट को और ये ओवेरियन लिगामेंट को, ठीक है। फिम्ब्रे, ये जो फैलोपियन ट्यूब होता है आखिरी में इस तरह, इस तरह से, अ, हेयर टाइप के स्ट्रक्चर रहते हैं, जो इसको ओवरी को इस तरह से इसके अंदर इस तरीके से ओवरी रहती है, ठीक है ना। जब एग निकलेगा यहाँ से सीधा यहाँ आ जाता है, जो ये एग निकलेगा ये सीधा यहाँ आ जाता है, ठीक है। इसको बाद में डिटेल में लेंगे, फिलहाल हमें कहाँ फोकस करना है, Female reproductive system में। अब आगे आते हैं, शुरुआत ओवरी से करते हैं। तो दे आर ग्रेइश पिंक, है ना, ग्रेइश पिंक कलर के होती हैं, ओवॉइड होते हैं, आलमंड शेप के होते हैं, आलमंड शेप, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आ सकता है तुम्हारा। They are primary sex organ for और female gonads. Primary sex organ मतलब जो क्या बनाएंगे, ओवम बनाते हैं। मेल के अंदर कौन था, टेस्टिस थे, ठीक है। The ovaries produce one gametes, ovary produce one gamete, secondary oocyte, ठीक है। जो गैमेट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेकेंडरी oocyte कहते हैं। That develop into mature ova egg, जो आगे जाकर के एग में बदल जाता है after fertilization, and two hormones including progesterone and oestrogen, ठीक है। क्या ओवरी क्या क्या बनाती है, एक तो गैमेट बनाती है, साथ साथ में दो हार्मोन्स बनाती है, कौन कौन से हैं, प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन, ठीक है ना। हम्म, ठीक है। द फीमेल सेक्स, ईस्ट्रोजन को हम लोग क्या कहते हैं, फीमेल सेक्स हार्मोन कहते हैं, इनहिबिन एंड रिलैक्सिन, अच्छा सॉरी, ये यहाँ पे गड़बड़ हो गया, ये यहाँ पर टू नहीं है बेटा, यहाँ बात को थोड़ा सही करेंगे। यहाँ एक्चुअली क्या है, ऐसे करके नीचे आना चाहिए था, तो इसको मैं यहाँ पे करेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे होना चाहिए ओवरी प्रोड्यूस एक, क्या प्रोड्यूस कर रही है, gametes, secondary oocyte that develop gametes को हम लोग क्या कहते हैं, secondary oocytes that develop into mature ova after fertilization and second hormones. ये है लाइन, वही मेरे को थोड़ा कंफ्यूजन होती है। गैमेट्स प्रोड्यूस करती है और हार्मोन्स प्रोड्यूस करती है। हार्मोन्स कौन कौन से हैं, इनहिबिन और रिलैक्सिन। तो इनके फंक्शंस हम लोग देखेंगे बाद में, ठीक है। इनहिबिन होता है रोक देता है, मतलब जो फॉलिक्यूल्स होते हैं, एग होते हैं, उसको मैच्योर नहीं होने देगा। और रिलैक्सिन होता है रिलैक्स करना, यानी कि जिस समय डिलीवरी हो रही होती है वो पूरी मसल्स को क्या करता है, बॉडी के फीमेल्स के रिलैक्स कर देता है, ठीक है, स्ट्रेचेबल बना देता है, जिससे कि बेबी की डिलीवरी आराम से हो सके। आगे आते हैं, a series of ligaments. Ligaments एक तरह की मसल्स है, पढ़ चुके हैं हम लोग ना बोन्स वाले पार्ट में, ठीक है। A series of ligaments holds them in position. जो सीरीज ऑफ लिगामेंट्स है, यानी कि suspensory ligament, uteroovarian ligament, broad ligament, ये इसको पोजीशन पे होल्ड करके रखती हैं, हिलती हिलने डुलने नहीं देती हैं, ठीक है। Hold them in position. The broad ligament of the uterus, uterus का जो ब्रॉड लिगामेंट है पीछे की तरफ, ये पूरा परत जो होती है इसकी, ठीक है, attaches to the ovary by double layer fold called mesovarium. ये पीछे की तरफ से ओवरी से इस तरह से चिप, जैसे ये है ना ब्रॉड लिगामेंट है, ऐसे करके ओवरी चिपकी हुई रहती है, ठीक है ना, और जहां चिपकती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, मेसोवेरियम। तो ओवेरियन लिगामेंट, ठीक है ना, तो जो ओवेरियन लिगामेंट है ये वाला, एंकर्स, एंकर्स मतलब पकड़ता है द ओवरी टू यूट्रस, ठीक है ना, यूट्रस के साथ, यूट्रस और ओवरी को पकड़ के रखने वाला कौन सा है, ओवेरियन लिगामेंट है, ठीक है ना। एंड द सस्पेंसरी लिगामेंट, जो ऊपर सस्पेंसरी लिगामेंट है, attaches them to the pelvic wall, जो कमर की वॉल होती है ना, पेल्विक वॉल, तो ये कहां पकड़वाता है, हेल्प करता है पेल्विक वॉल में। तो ध्यान रखेंगे कौन सा लिगामेंट कहां से उसको अटैच करवा रहा है। तो तीन जगह से जकड़ा हुआ है, ये हिलेगा डुलेगा नहीं। ओके, पहले each ovary contain a hilum, यहां पर एक हाइलम होता है ओवरी का। हम्म, हाइलम मतलब इस टाइप से एक स्ट्रक्चर रहता है, जैसे कि नहीं उसमें होता है इस टाइप से, जैसे मान लो ये ओवरी है तो इस टाइप से एक हाइलम रहेगा, तो यहां से क्या है ब्लड वेसल्स वगैरह अंदर जाती हैं। एक वो रास्ता जहां से ब्लड वेसल वगैरह अंदर घुसती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, हाइलम कहते हैं। तो each ovary contain a hilum, the point of entrance and exit of blood vessels and nerves, है ना, ब्लड वेसल और नर्व्स की तो जरूरत पड़ेगी, तो ये वहां पर एक एंट्रेंस पॉइंट होता है, उसको हम लोग हाइलम कहते हैं। Which the mesovarium is attach, along which the mesovarium is attach, ठीक है ना, जिसके अलोंग पीछे की तरफ रहेगा वहां पे कौन अटैच हो रखा है, मेसोवेरियम अटैच हो रखा है, मेसोवेरियम की हेल्प से। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो थोड़ा सा ये पार्ट समझने वाला था, कहां से क्या अटैचमेंट है ओवरी का। Now ovary is a solid structure, यह एक सॉलिड स्ट्रक्चर होता है that covered by thin epithelium which encloses the ovarian stroma, मतलब उसके अंदर जो भरा हुआ है उसको हम ओवेरियन स्ट्रोमा कहते हैं। And internally differentiated into two parts, और अंदर ये दो पार्ट में डिवाइड हो रखा है। पेरिफेरल को कोर्टेक्स कहते हैं, इनर को मेडुला, मतलब पूरी जो ओवरी है उसमें जो अंदर का पार्ट है इसको हम लोग क्या कहेंगे, मेडुला, और जो बाहर का पार्ट है उसे हम लोग क्या कहेंगे, कोर्टेक्स कहेंगे। ठीक है, इसके बारे में थोड़ी सी और डिटेलिंग लेंगे जब हम लोग ऊजेनेसिस पढ़ेंगे, तब पूरा थोड़ा सा और डिटेल में समझेंगे इसको। फिलहाल अभी यहाँ तक इसको समझना है कि क्या है ओवरी, कहाँ अटैच है वगैरह वगैरह। क्लियर है। अब एसेसरी डक्ट की बात कर लें, डक्ट जैसे कि हमने, अ, मेल में किया था, तो कौन कौन से हैं, फैलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट, ठीक है ना। फैलोपियन ट्यूब उम्मीद कर रहा हूं अब ये समझ में आ गया होगा क्या है, ये फैलोपियन ट्यूब है। ठीक, आगे आते हैं। Female have two uterine tube या fallopian tube, also called fallopian tube और ओविडक्ट। दो होते हैं, एक इस तरफ एक इस तरफ। Each fallopian tube has about 10 से 12 सेंटीमीटर लॉन्ग, 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी होती है। It divided into 4 part, इसके चार हिस्से होते हैं। इनफंडिबुलम, ठीक है ना। अब इनफंडिबुलम तुम लोगों को यहां दिखाई पड़ेगा, ये रहा, हम्म, हम्म। ये जो सबसे ये वाला हिस्सा होता है ना, चौड़ा वाला, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इनफंडिबुलम कहते हैं। ठीक है, तो क्या है ये infundibulum? It has funnel shape, funnel shape जो कुप्पी होती है, इसके हम लोग ऑयल वगैरह डालते हैं, फनल शेप होती है, क्लोजर टू ओवरी, ओवरी के काफी पास होती है। इट हैज पोर, इसके अंदर एक छेद भी होता है, ठीक है ना। यहां पर ना एक छेद पाया जाएगा, वो छेद किस लिए होगा, ओवरी से जो एग निकल के आएगा वो इसी छेद से होता हुआ, आ, फैलोपियन ट्यूब के अंदर चला जाएगा। ठीक है, okay. It has pore called ostium, उस छेद का नाम क्या है, ऑस्टियम। यहां पर जो छेद होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ostium. Okay, and finger like projection called fimbriae, और जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन ये दिखाई पड़ेंगे, ये इस टाइप से, ठीक है ना, ये इसको हम लोग क्या कहते हैं, फिम्ब्रे कहते हैं। क्या कहते हैं, फिम्ब्रे कहते हैं। Okay, which help in collection of ovum after ovulation. ऐसा होता है, मान लो जो एग है वो यहां गिर गया है, ठीक है, तो ये फिम्ब्रे क्या करेंगे, ऐसे मूव करेंगे और जो बीचा बीच में जो छेद होता है वहां पे लेके आ जाएंगे ऑस्टियम के पास, और ऑस्टियम से होता हुआ फिर वो अंदर आ जाएगा egg. Ampulla, it is slightly swollen and curved part behind the infundibulum. हल्का सा फूला हुआ ये वाला पार्ट, हल्का सा फूला हुआ और जस्ट इसके पीछे एक पार्ट होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एम्प्यूला कहते हैं। It is a place where fertilization take place. Ideally condition ये मानी जाती है, वैसे फर्टिलाइजेशन फैलोपियन ट्यूब में कहीं पे भी हो सकता है, बट आइडियली, आइडियली ये माना जाता है कि फर्टिलाइजेशन ज्यादातर यहीं होता है, तो इसको वो जगह माना गया है कि यहीं पर ही फर्टिलाइजेशन होता है। Isthmus, it is a narrow and straight part having ridges. ये फिर जो अगला हिस्सा आ जाएगा, ठीक है, हम्म, इस्थमस, अच्छा यहाँ नहीं है, अच्छा आगे आ गए हम लोग, ठीक है। ये जो आगे से थोड़ा स्ट्रेट हिस्सा जाएगा ये, ये क्या कहलाएगा, इस्थमस कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है uterine part. It is 1 centimetre long part that passes into the uterine wall. अब जो ये यूट्रिन पार्ट है, ये आखिरी का हिस्सा जो यूट्रिन वॉल के अंदर घुस रहा है ये, ठीक है। It connect the fallopian tube with uterus. इसका काम क्या है, फैलोपियन ट्यूब को यूट्रस से कनेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो फैलोपियन ट्यूब अगर आता है 2 नंबर में क्वेश्चन, तो इसके 4 पार्ट्स के बारे में डिस्क्राइब कर दोगे। यूट्रस ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझें जरा क्या है यूट्रस की कहानी। तो यूट्रस हम सबको पता है क्या होता है, बच्चादानी भी कहते हैं इसे, वॉर्म भी कहते हैं, ठीक है ना। इसकी 3 लेयर होती है, जैसे बता रहा था मैं, सबसे आउटर लेयर, सबसे आउटर लेयर पेरीमेट्रियम, बीच वाली लेयर मायोमेट्रियम, सबसे अंदर की लेयर एंडोमेट्रियम, इंपॉर्टेंट है। 3 लेयर्स ऑफ, नोट कर लेंगे इसे, 3 लेयर्स ऑफ यूट्रस इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे इसे। 3 लेयर कौन सी होती है, इनर टू आउटर या आउटर टू इनर। फिर नी-, उसके नीचे क्या होता है, सर्विक्स, और सबसे लास्ट में क्या है, वेजिना। तो पढ़े इसको फटाफट। तो क्या बोल रहा है, it is also called worm, यानी बच्चादानी भी कहते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। Its shape is like inverted pear. जो पियर होता है ना, पियर जो फल होता है, क्या बोलते हैं हिंदी में पियर को, कमेंट करो फटाफट, ठीक है। <laughs> मेरे को याद नहीं आ रहा पियर क्या होता है हिंदी में, क्या बोलते हैं। ऐसे उल्टा कर देंगे पियर को तो पियर के शेप का होता है, शायद नाशपाती कहते हैं आई थिंक। उसे उल्टा कर देंगे तो उसके शेप का होता है ये। It is located above and behind urinary bladder. Urinary bladder के ऊपर और उसके पीछे की तरफ होता है। इसीलिए जब प्रेगनेंसी होती है और पेट बढ़ता है तो यूरिन करने में फीमेल्स को कई बार दिक्कत आती है, क्योंकि वो दब जाता है वो, या यूँ कहें कि बार बार यूरिन आती है क्योंकि वो छोटा होता है, छोटा हो जाता है यूरिनरी ब्लैडर दबने की वजह से। Uterus open into vagina. Uterus जो है सर्विक्स से होता हुआ कहाँ एंटर ले रहा है, वेजाइना में एंटर ले रहा है, थ्रू अ नैरो सर्विक्स। किसके थ्रू, नैरो सर्विक्स के through. Cavity of cervix is called cervical canal. ये जो बीच में कैविटी है इसको हम लोग क्या कहते हैं, सर्वाइकल कैनाल। कैनाल मतलब रास्ता। Which along with vagina form the birth canal. तो सर्विक्स के साथ ही सर्वाइकल कैनाल और वेजाइना, ये पूरा हिस्सा क्या कहलाता है, बर्थ कैनाल, ठीक है ना। सर्विक्स कैनाल और वेजाइना मिलकर के क्या बन रहे हैं ये, इसको हम कहते हैं बर्थ कैनाल, क्योंकि फाइनली यूट्रस से जब बच्चा पुश होता है तो इसी रास्ते से होता हुआ वो बच्चा क्या होता है, बाहर आता है, तो उसे बर्थ कैनाल भी कहते हैं। It is mean for nourishing and development of foetus. Uterus का मेन काम क्या है, nourishment and development of foetus. Foetus जो वहां पे बच्चा जो है ना, बच्चा यहाँ पर आके ऐसे लग जाता है, फिर ये बड़ा होता रहता है, बड़ा होता रहता है, तो उसको नरिश करता है और उसे क्या करता है, उसका ग्रोथ होने में हेल्प करता है। It is divided into 3 part. ये 3 पार्ट में डिवाइडेड है। कौन, यूट्रस, फंडस, बॉडी और सर्विक्स।
फंडस, ठीक है ना, जो ये ऊपर का पार्ट है, ये देखो this is the fundus body, जो मेन पार्ट है दिस इज बॉडी, जो ऊपर डोम शेप है इसको हम लोग क्या कहते हैं, फंडस, और फिर सर्विक्स जो तीसरा हिस्सा उससे जुड़ा हुआ है। क्लियर है? तो फंडस अपर डोम शेप, जो ऊपर डोम शेप, डोम मतलब इस टाइप का होता है हिस्सा, इस टाइप कवरिंग होती है, उसको डोम कहा जाता है, ठीक है। Body main part that is broader upper and the taper lower, जो ऊपर का चौड़ा पार्ट और नीचे का टैपर पतला पार्ट, ये क्या कहलाती है, बॉडी कहलाती है। And the third one is cervix, it connect, cervix क्या करती है, connect the uterus with vagina. Main काम क्या है सर्विक्स का, यूट्रस से वेजाइना को जोड़ रही है। कौन, सर्विक्स, ठीक है। The secretory cell of the mucosa of the cervix, दो सेक्रेटरी सेल्स पाए जाते हैं, ऐसे सेल्स जो सिक्रीशन, जो लिक्विड या फ्लूइड निकालते हैं, ठीक है, सर्विक्स के अंदर। तो कह रहा है secretory cells of the mucosa, उसके जो म्यूकोसा है ना, म्यूकोसा सब म्यूकोसा याद आ रहा है, यस, सबसे ऊपर की जो परत होगी उसमें म्यूकोसा सेल्स में, म्यूकोसा वाली परत में जो सेक्रेटरी सेल्स पाए जाएँगे सर्विक्स में, वो प्रोड्यूस करते हैं सिक्रीशन कॉल्ड सर्वाइकल म्यूकस, ठीक है ना, वो एक खास तरह का फ्लूइड होता है। और उसमें है क्या, mixture of water, glycoprotein, lipids, enzyme and inorganic salt, उसके अंदर ये सब चीजें पाई जाती हैं। ड्यूरिंग देयर रिप्रोडक्टिव ईयर्स, ठीक है, फीमेल्स के रिप्रोडक्टिव ईयर का मतलब तेरह चौदह साल की जब वो हो जाती हैं, पीरियड्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, तब से लेकर के 45 की एज तक, जब तक मेनोपॉज नहीं हो जाता है। Female secrete 20 से 60 M L of cervical mucus per day, लगभग रोज के रोज 20 से 60 एम एल सर्वाइकल म्यूकस आता है, है ना। कुछ लोग परेशान रहते हैं कि ऐसा क्यों आता है, तो उसका रीजन यही है बेटा, ये नेचुरल है, ठीक है, कि 20 से 60 एम एल वो म्यूकस निकलता ही निकलता है पर डे, ठीक है। Cervical mucus is more hospitable to sperm at और near the time of ovulation. Hospitable मतलब काफी ज्यादा सहायक हो जाता है, हेल्पफुल रहता है किसके लिए, स्पर्म के लिए। कब, जब ओव्यूलेशन आता है। हम लोग मेंस्ट्रुएशन साइकिल में पढ़ेंगे, जब एग ओवरी से बाहर आता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ओव्यूलेशन, यानी कि अब वो फैलोपियन ट्यूब में आ गया है, यानी कि फर्टिलाइज होने के लिए रेडी हो गया है, ठीक है। उस समय जो म्यूकस होता है ये काफी पतला हो जाता है, सर्विक्स का म्यूकस, ठीक है। देखो आगे देखते हैं हम लोग, because it is then less viscous, उसका गाढ़ापन कम हो जाता है। अगर तुम लोग देखोगे तो हम लोगों ने वो सीखे थे कॉन्ट्रासेप्शन मेथड, उसमें एक सर्व-, आ, सर्विक्स म्यूकस का पार्ट था कि जब फोर्टीन्थ डे जब ओव्यूलेशन आता है तो वो म्यूकस को अगर तुम टच करोगे तो वो काफी वैसा हो जाता है, लेस थिन रहता है, और बाकी दिनों में काफी गाढ़ा रहता है। गाढ़ा रहने की वजह से वो म्यूकस इतना गाढ़ा होता है कि वो प्लग का काम करता है, स्पर्म उसको पार करके अंदर नहीं जा पाता, ठीक है ना। जब ये बहुत ज्यादा गाढ़ा रहेगा तो यहां पर क्या रहेगा, भरा रहेगा इस तरीके से म्यूकस, तो जो स्पर्म आएगा बेटा वो इसको पार करके अंदर नहीं जा पाएगा। लेकिन जैसे ही ओवुलेशन होता है इसका गाढ़ापन कम हो जाता है, जिससे कि स्पर्म इजीली इसे क्रॉस करके चला जाता है। तो ये भी एक तरीका है कॉन्ट्रासेप्शन का, याद आ रहा होगा, नहीं याद आया तो चेक करना आप, हम लोगों ने इसको भी किया हुआ है, ठीक है। ये ओवुलेशन के समय काफी लेस विस्कस हो जाता है और, और भी ज्यादा अल्कलीन हो जाता है, पीएच लगभग 8.5 पर पहुंच जाता है। एट अदर टाइम ओवुलेशन के अलावा बाकी दिनों में अ मोर विस्कस म्यूकस, बहुत ही गाढ़ा म्यूकस फॉर्म्स है सर्वाइकल प्लग, वो एक तरह से प्लग की तरह काम करता है, ब्लॉक कर देता है वहां पे सर्विक्स को। That physically impede sperm penetration, जो फिजिकली इंपीड रोक देता है स्पर्म्स के पेनिट्रेशन को, वो अंदर घुसने नहीं देगा स्पर्म को, ठीक है। Cervical mucus supplements the energy needs for sperm, जो सर्वाइकल म्यूकस होता है एक तरह से सप्लीमेंट होता है किसका, स्पर्म को जो एनर्जी चाहिए होती है उसके लिए काम करता है, स्पर्म को एनर्जी प्रोवाइड करवाता है। And both the cervix and cervical mucus protect sperm from phagocytes, ठीक है ना। अगर पूरी प्रोसेस तुम लोग देखोगे तो एक्चुअल में जो स्पर्म एंटर करता है फीमेल वेजाइना में, तो स्पर्म एक फॉरेन बॉडी है। फॉरेन बॉडी मतलब समझते हो, बाहरी चीज। तो जो वेजाइना और उसके आसपास का जो एनवायरनमेंट है ना, वो तुरंत एक्टिवेट हो जाता है और स्पर्म को किल करने लगता है, क्योंकि वो उसकी बॉडी की चीज नहीं है। तो उसको कहते हैं फैगोसाइटोस, फैगोसाइट्स। तो उस स्पर्म को उस एनवायरनमेंट से बचाना है, फैगोसाइट्स होने से रोकना है, वो काम कौन कर रहा है, सर्विक्स कर रहा है, उसका म्यूकस कर रहा है। And the hostile environment of the vagina and uterus, uterus और वेजाइना का जो हॉस्टाइल खतरनाक एनवायरनमेंट, भाई क्योंकि स्पर्म बाहरी चीज है तो फीमेल की जो बॉडी होती है उसको किल करना स्टार्ट कर देती है, उससे भी उसको बचाने का काम कौन करता है, सर्वाइकल म्यूकस, क्योंकि भाई फर्टिलाइजेशन करवाना है तभी स्पर्म की क्वांटिटी बहुत ज्यादा मात्रा में रिलीज होती है, और कम मात्रा में रहेगी तो फीमेल बॉडी किल कर देगी, पहुंचेगा ही नहीं स्पर्म ओवम तक, ठीक है ना। आगे आते हैं, the wall of uterus has three layer of tissue, उसके तीन लेयर होते हैं, आउटर पेरीमेट्रियम, मिडल मायोमेट्रियम, जो कॉन्ट्रैक्ट ड्यूरिंग डिलीवरी और कॉन्ट्रैक्ट ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन साइकिल, और डिटेल में पढ़ेंगे इसको बाद में। सबसे अंदर होती है endometrium, it undergo cyclic change during menstrual cycle. अच्छा नहीं सॉरी, कॉन्ट्रैक्ट करती है ड्यूरिंग डिलीवरी और मेंस्ट्रुअल साइकिल टाइम पे भी कॉन्ट्रैक्ट करती है, जिससे कि क्या होती है, सबसे बाहर की लेयर जो होती है एंडोमेट्रियम, ये ब्रेक करके बाहर निकलती है। ये और डिटेल में पढ़ेंगे, मेंस्ट्रुएशन वाला जो अपना टॉपिक आएगा वहां पे हम इसको और डिटेल में लेंगे। फिलहाल ये तीन लेयर मान के चलो दो मार्क्स के क्वेश्चन में आ रहा है, तीन लेयर कौन सी होती है, उनके क्या काम है, ठीक है, ये इनका फंक्शन है साथ साथ में, तो दो नंबर में लिख के आ सकते हो। क्लियर है, यूट्रस की three layers, uterus part clear हो गया। आगे आते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया। जेनिटेलिया मतलब होता है जो अपने जननांग कहते हैं जिसको हम लोग हिंदी में, ठीक है ना, यानी कि जो हमारे रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं बाहर कौन से दिख रहे हैं, ये सब सारे पार्ट जो अभी तक पढ़े वो सब अंदर थे। बाहर की बात करें, जैसे मेल्स के अंदर बाहर कौन दिखाई पड़ता है, पेनिस दिखाई पड़ता है। तो द टर्म वल्वा, बाहर जो भी चीज दिखाई पड़ रही है फीमेल्स की, उसको एक कंबाइंड टर्म क्या दे दिया गया है, वल्वा दे दिया गया है या पुडेंडम दे दिया गया है। रेफर्स टू एक्सटर्नल जेनिटेलिस, एक्सटर्नल जेनिटलिस, जैसे मेल में पेनिस तो इसमें हम वल्वा बोल देते हैं, ठीक है। फीमेल के जो एक्सटर्नल जेनिटलिस है उसके लिए टर्म वल्वा इस्तेमाल होता है। The following component make up vulva, कौन कौन? Mons pubis, labia majora, labia minora, hymen and clitoris, ठीक है ना। तो एक दो तीन चार ये चीजें फीमेल्स के बाहर रिप्रोडक्टिव पार्ट में दिखाई पड़ती हैं। अब देखो क्या है, किसको क्या कहते हैं। ये वाला जो हिस्सा होता है जहां पे ये हेयर ग्रो हो रखे हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्यूबिस, ठीक है ना। प्यूबिस कह लो या मॉन्स प्यूबिस कहते हैं, जहां पर ये हेयर ग्रो कर रहा है। क्लियर है बातें? अब अगर हम बात देखें गौर से तो सबसे ऊपर की जो थिक लेयर है ये वाली, इसको हम लोग कहते हैं लेबिया मेजोरा। क्लियर हो गया। फिर उसके अंदर जो आ, पतला सा फ्लैप, जैसे कि एक फ्लैप टाइप का रहता है, फ्लैप मतलब जैसे कवरिंग टाइप की रहेगी मसल्स का, ये वाला जो हिस्सा होता है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं लेबिया माइनोरा, ठीक है ना। ये दो रहती हैं, इधर भी और इधर भी। इन दोनों के बीच का जो पूरा एरिया है उसको हम लोग क्या कहते हैं? वेस्टिब्यूल कहते हैं। बात समझ में आ रही है? ये जो ओपनिंग है जिसके अंदर पेनिस एंटर करेगा, इसको हम लोग क्या कहते हैं? वेजिना कहते हैं। अच्छा, होता क्या है इसी ओपनिंग में, ये ओपनिंग कई बार क्या रहता है, थोड़ा सा कवरिंग हो, कवरिंग हो जाती है इसकी, ये एक कवरिंग पाई जाती है जिसकी वजह से ये वेजाइना की ओपनिंग और कम हो जाती है, ठीक है। और इस कवरिंग को ही हम लोग क्या कह देते हैं? हाइमन लेयर कह देते हैं। क्या कह देते हैं? हाइमन लेयर कह देते हैं, ठीक है। और यूरेथ्रल ओपनिंग, देखो ये वेजाइनल ओपनिंग, ये कई बार कुछ लोग, बच्चे लोग या कुछ लोगों को कंफ्यूजन रहती है, वेजाइनल ओपनिंग अलग है, यूरेथ्रल ओपनिंग, यूरेथ्रल ओपनिंग यानी कि जो यूरिन पास होगा, ठीक है, जो यूरिन पास होगा वो इधर है। अब यहां पे समझने वाली चीज ये है, ये जो यूरिन वाली ओपनिंग है और जो वेजाइनल ओपनिंग है ये काफी पास में है, काफी क्लोज में है। तो यहां पर एक मेडिकल जो चीज है, होता क्या है, फीमेल्स जब भी यूरिन करती हैं तो यूरिन के कुछ ना कुछ ड्रॉप्स एक आध रहते हैं, वो यहां पर रह जाते हैं या यहां से यहां चले जाते हैं। अब वो यूरिन है तो उसकी वजह से क्या होता है, इन्फेक्शन बहुत जल्दी होता है। तो कुछ फीमेल्स को बहुत जल्दी यूटीआई इन्फेक्शन हो जाते हैं। तो उन फीमेल्स का वजह बेटा यही है, अगर उन लोगों को नहीं पता है, क्योंकि उन लोगों के ये दो जो यूरिन पास करने वाली ओपनिंग है प्लस जो वेजाइनल ओपनिंग है, ये काफी पास पास में है। तो ऐसे सिचुएशन में सिर्फ एक ही तरीका है, जब भी यूरिन करें, जिनको बहुत ज्यादा दिक्कत है यूटीआई इन्फेक्शन की, वो जब भी यूरिन करें उसके बाद वॉश जरूर करें, ठीक है ना, उसके बाद वॉश जरूर करना है। एंड लास्ट में यहां पर एक मटर के दाने के समान एक दाना दिखाई पड़ता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लाइटोरिस कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लाइटोरिस कहते हैं, ठीक है ना। क्लाइटोरिस के ऊपर एक लेयर पाई जाती है, ये वाली, ठीक है ना। इसका भी एक नाम है, जैसे प्रीप्यूस होता है, अपने फोर स्किन होता है, वैसे क्लाइटोरिस के ऊपर जो स्किन पाई जाती है उसको भी हम लोग क्या बोलते हैं, प्रीप्यूस कहते हैं, ठीक है। तो ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, इसको अच्छे से समझ लो किस पार्ट को क्या कहते हैं, labia majora, minora, hymen layer क्या है, ठीक है। Then vaginal opening, urethral opening जहां से यूरिन पास होगी, वेजाइनल ओपनिंग जहां पे पेनिस एंटर करेगा, क्लाइटोरिस, मॉन्स प्यूबिस, ये टर्म्स बच्चों को क्लियर नहीं होते हैं। वेस्टिब्यूल क्या है, ये पूरा का पूरा यहां से लेके यहां तक का हिस्सा वेस्टिब्यूल है और जस्ट उसके नीचे एनस, उसको हमें यहां मतलब नहीं है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, एक्सटर्नल जेनिटेलिया। क्लियर है, आगे आते हैं। नाउ पढ़ लेते हैं इसको। Mons pubis, it is a cushion, cushion मतलब गद्दीदार, सॉफ्ट होता है, of fatty tissue covered by skin and pubic hair, ठीक है ना। यहां पर टच करने पर इवन, अ, अ, जो मॉन्स प्यूबिक है मेल्स के भी यहाँ पे क्या होता है, फैटी फैट सा रहता है, तो सॉफ्ट सा रहता है, तो कुशन बोल दिया जाता है। और यहाँ पे प्यूबिक हेयर, हेयर ग्रो करते हैं। Labia majora, it is a fleshy, fleshy मतलब फ्लैश, मांस का बना हुआ होता है, folds of tissue which extended down from mons pubis and surround the vaginal opening, ठीक है ना। ये ऊपर से लेके नीचे तक आता है और वेजाइनल ओपनिंग को पूरा कवर कर देता है, ठीक है। Now labia minora, paired of folds of tissue under labia majora. Labia majora को जब खोलोगे, ओपन करोगे तो उसके अंदर दो है ना पेयर टाइप के, अ, टिश्यूज दिखाई पड़ेंगे पतले पतले से, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेबी-, अ, लेबिया माइनोरा कहते हैं। Clitoris, tiny finger like structure, finger like या मटर के दाने के समान structure lies at the upper junction of labia minora. Labia minora का जो जंक्शन जहां जॉइंट है उसके ऊपर पाया जाता है clitoris. The clitoris is homologous to glans penis, ये क्वेश्चन आता है, ग्लैंस पेनिस का होमोलोगस है, ठीक है ना, उसी के जैसा होता है, उसी के जैसे लगभग फंक्शन करता है। In males like the male structure the clitoris is capable of enlargement, ठीक है ना, ऑन टैक्टाइल स्टिमुलेशन, यानी कि अगर टच करेंगे उसे तो वो क्या हो, इनलार्ज हो जाता है, जैसे कि अपना ग्लैंस पेनिस मेल में होता है वो, अ, एक्सपेंड कर जाता है, ठीक है। And has a role in sexual excitement in the female, और इस क्लाइटोरिस का रोल होता है सेक्सुअल एक्साइटमेंट ऑफ फीमेल का। वेजिना की बात करें, it is a tubular female copulatory, copulatory मतलब सेक्सुअल ऑर्गन है, सेक्स करने का ऑर्गन है, ट्यूब शेप का होता है, passage way for menstrual flow and birth canal, साथ साथ में जो मेंस्ट्रुअल फ्लो आता है, पीरियड्स होते हैं, वहां से जो ब्लीडिंग होती है उसके लिए रास्ता होता है, साथ साथ में बर्थ कैनाल है, डिलीवरी होगी तो वो भी उसी रास्ते से होगी, वेजाइना से होगी। The opening of the vagina is often covered partially by membrane called hymen. तो वेजाइना की जो ओपनिंग होती है, जैसे मैंने बताया था, वो कई बार पार्शियली हल्की सी एक लेयर से कवर होती है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, हाइमन लेयर कहते हैं, ठीक है ना।
ओके, तो ये हो गया अपने पास वेजिना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ग्लैंड्स की, ठीक है, वो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर हो गए सारे। ग्लैंड्स की बात करें तो यहाँ पर है वेस्टिबुलर और बर्थोलिन ग्लैंड। ध्यान रखना ग्लैंड का कई बार क्वेश्चन आता है कौन सी ग्लैंड किसमें पाई जाती है। मान लो क्वेश्चन आ जाएगा आ, कि which of the following is ना is not male gland, seminal, prostate, bulbourethral और लास्ट में लिख देंगे बर्थोलिन। तो कौन सी ग्लैंड मेल ग्लैंड नहीं है, क्वेश्चन आ सकता है। तो ये भी क्या है, these are pair of glands open into vestibules. ये कहां होता है, जो वेस्टिब्यूल वाला पार्ट है अपना, यानी कि ये देखो ये वेस्टिब्यूल है, तो इसी के आसपास यहां पर इसके जस्ट साइड में यहां पर क्या होते हैं, ये ओपन होते हैं आकर के, ठीक है ना। तो vestibule lateral to vaginal orifice, vaginal orifice मतलब जो होल है, वेजाइना का जो होल है उसके बगल में आकर के ये ओपन होते हैं अंदर की तरफ। It's secretion is thick, इसका सिक्रीशन होता है, फ्लूइड होता है, काफी थिक होता है, गाढ़ा होता है, अल्कलीन होता है। For lubrication and counteracting the urinary acidity, दोनों काम होते हैं। मैंने बताया था कि यूरेथ्रल होता क्या है कि जो फीमेल्स यूरिन करती हैं उसके कुछ ड्रॉप्स कई बार अंदर आ जाते हैं, तो उसको क्या करेगा, काउंटरएक्ट करेगा, क्योंकि जो मेल स्पर्म जाएगा अंदर उसके लिए दिक्कत पैदा कर सकता है, साथ साथ में वो लुब्रिकेशन का भी काम करते हैं। Okay, they produce a small quantity of mucus during sexual arousal and intercourse, ठीक है ना। जिस समय सेक्सुअल अराउजल मतलब सेक्सुअल एक्टिविटी होने वाली है, इंटरकोर्स चल रहा है, उस समय म्यूकस सिक्रीट करती हैं, that adds to cervical mucus, और जो पीछे से सर्वाइकल म्यूकस आ रहा है उसमें जाकर के जुड़ जाती है, एंड प्रोवाइड लुब्रिकेशन ऑफ साथ में ये लुब्रिकेशन का काम करती हैं, जिससे कि जो इंटरकोर्स है, कॉइटस है, वो बिना पेन के हो सके। The greater vestibular glands are homologous to the bulbourethral glands. अब ये होमोलोगस ऑर्गन की पूरी लिस्ट बना रखी है कि होमोलोगस कौन है, क्या होते हैं, वो बताऊंगा मैं अभी। मेल और फीमेल में कौन एक दूसरे के समानांतर चीजें हैं। देन बात करते हैं ब्रेस्ट और मेमोरी ग्लैंड्स की, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम ब्रेस्ट को देखें तो ब्रेस्ट का जो सबसे सेंटर का पॉइंट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, निपल बोलते हैं, ठीक है। और जो बाहर का जो डार्क वाला हिस्सा होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एरोला बोलते हैं। क्लियर है। अब यहां पर देखो क्या होता है, लोब्यूल्स होते हैं, लोब्यूल्स के अंदर एल्वोलाई होती है, फिर उसकी डक्ट से निकल के आती हैं, ठीक है। यहां पे देखो समझ में आएगा, मेमोरी लोब्यूल्स हैं ये, ठीक है, सेकेंडरी मेमोरी लोब्यूल्स और नीचे आ गए मेमोरी डक्ट्स, ये डक्ट्स आ गई, देन एम्पुला, ये आगे जाकर के हिस्सा फूला हुआ ये एम्पुला है, देन वो आगे जाके डक्ट्स होती है उसे लैक्टिफेरस डक्ट कहते हैं, फिर ये सारी डक्ट्स आकर के यहाँ मिल जाती हैं और इसको हम लोग क्या कहते हैं, निपल्स। इन सारी डक्ट से बच्चा क्या करता है, सक करता है, जो मिल्क होता है फिर वो निकल के बाहर आता है। अब इसको थोड़ा समझ लेते हैं कैसे कैसे क्या क्या है। देखो ग्लैंडुलर टिश्यू, ग्लैंडुलर मतलब ग्लैंड्स वाले टिश्यू, ऐसे टिश्यू जो ग्लैंड्स हैं, डिवाइड इनटू 15 से 20 मेमोरी लोब्स। किसमें डिवाइड हो गए हैं, 15 से 20 मैमरी लोब्स, मैमरी लोब्यूल्स है ये, देख रहे हो, ये, ये पंद्रह से ट्वेंटी में, अ, बी-, पंद्रह से बीस मैमरी लोब्स में डिवाइड हो जाते हैं। Contain cluster of cells called alveoli, और उसके अंदर सेल्स पाए जाते हैं, कौन से, यहाँ मेंशन है लोब्यूल कंटेनिंग एल्वियोलाई। इन लोब्यूल्स के अंदर क्या पाए जाते हैं, एल्वियोलाई नाम के सेल्स पाए जाते हैं। Cells of alveoli secrete milk, कौन से सेल्स मिल्क सिक्रीट करते हैं, एल्वियोलाई सेल्स किसके अंदर पाए जाते हैं, मैमरी लोब्स के अंदर पाए जाते हैं। Which stored in cavity lumen of alveoli, alveoli के अंदर ही कैविटी जो जगह होती है वहां पर वो मिल्क स्टोर हो जाता है। The alveoli open into mammary tubules, ठीक है ना, जो एल्वियोलाई होता है वो मैमरी ट्यूब्यूल्स, ये ट्यूब्यूल्स है यहाँ पे ओपन होता है क्योंकि अब मिल्क को आगे निकलना है जब बेबी, अ, मिल्क को सक करेगा। Which joins to form mammary duct, वो आपस में जाकर जुड़ जाएंगे, ये, ये सब आपस में जाकर जुड़ गए, जुड़ गए या जुड़ के क्या बने, मैमरी डक्ट, ठीक है ना। Okay, several mammary duct join to form wider mammary ampulla. अब कई सारी डक्ट, ये वाली डक्ट, ये वाली डक्ट, ये वाली डक्ट जुड़ के क्या बनी, मैमरी एम्पुला बन गया, एक थोड़ा सा मोटा वाला पार्ट, क्योंकि एक साथ मिल्क आएगा तो ज्यादा मिल्क निकलने के लिए जगह चाहिए, तो इसीलिए थोड़ा सा वाइडर होता है, बड़ा होता है। Okay, several mammary ducts join to form wider mammary ampulla which is connected to lactiferous duct. अब फाइनली ये किससे कनेक्टेड है, लैक्टिफेरस डक्ट से। आखिरी में जो डक्ट आ रही है उसको हम लोग क्या कह रहे हैं, lactiferous duct, through which milk is sucked out, जिसके माध्यम से मिल्क क्या हो रहा है, सक आउट होता है। तो ये ब्रेस्ट ग्लैंड, मेमोरी ग्लैंड्स, ठीक है ना, और इसके बारे में क्वेश्चन आता है कि मेमोरी ग्लैंड्स को एक्सप्लेन करो, तो इसमें तीन चार लाइनें तुम्हें लिख के आनी है। फंक्शन की बात कर लें तो फंक्शन बहुत सिंपल है। The ovaries produce secondary oocyte, यानी कि ओवम। सेकेंडरी oocyte क्या है, ovum, and hormones including progesterone, oestrogen, ठीक है, इनहिबिन एंड रिलैक्सिन। ऑब्वियसली बात है, ये इनका फंक्शन है, ठीक है। oocyte एग प्रोड्यूस करेंगे और हार्मोन प्रोड्यूस करेंगे। The uterine tubes transport secondary oocyte, जो यूट्रिन ट्यूब्स है वो oocyte को यानी कि एग को लेकर के आगे लेके आएंगे जिससे कि फर्टिलाइजेशन हो सके। To the uterus and normally are the sites where fertilization occur, ठीक है ना। फ्लैपी जो ट्यूब है ये वो जगह है जहां पे फर्टिलाइजेशन होता है। The uterus is the site of implantation of fertilized ovum, यानी कि जो जाइगोट है, फर्टिलाइज्ड ओवम को क्या कहते हैं, जाइगोट, तो वो कहां जाके इंप्लांट होगा, चिपकेगा जाकर के यूट्रस में, और वहीं पे फिर बच्चा क्या करता है, ग्रो करता है। Ovum development of the foetus during pregnancy and labour, ठीक है ना, यहीं पर जो फीटस है वो क्या कर रहा है, डेवलप कर रहा है, ग्रो कर रहा है, और लेबर, फाइनली जो लेबर पेन वगैरह होगा वो सब यूट्रस के माध्यम से होता है, फिर बच्चे की डिलीवरी होती है।
The vagina receives the penis, vagina का काम क्या है? पेनिस को रिसीव करना। पेनिस को रिसीव नहीं करेगा तो स्पर्म कैसे अंदर आएगा? During sexual intercourse and is a passageway for child birth. और साथ साथ में ये पेनिस को भी रिसीव किया जिससे कि स्पर्म अंदर जाए, फर्टिलाइजेशन हो, और जब बेबी हो जाएगा, बेबी बन जाता है यूट्रस के अंदर, तो उसको बाहर निकालने के लिए भी रास्ते का काम यही करता है। The mammary glands synthesize, secrete and eject. जो मेमोरी ग्लैंड्स होती हैं वो बनाती हैं, सिक्रीट करती हैं, बाहर निकालती हैं मिल्क को for nourishment of the newborn. जो बच्चा पैदा हो गया है नया नया, उसके लिए मेमोरी ग्लैंड्स बना रही हैं, निकाल रही हैं, बाहर निकाल रही हैं किसको, मिल्क को, जिससे कि बच्चे का नरिशमेंट हो सके। तो ये सारे सिंपल सिंपल फंक्शन है, खुद से भी लिख सकते हो, समझना है। ओके, अब आते हैं हम लोग समरी ऑफ होमोलोगस स्ट्रक्चर। यहां से कई बार क्या वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा आ सकता है, ठीक है। ये तुम्हें समझना है होमोलोगस। होमोलोगस का मतलब क्या है? That two organs have the same embryonic origin. Embryonic origin, embryonic origin समझते हो? थ्री लेयर्स होती हैं, एक दो तीन, अगर तुम लोगों को याद हो। मतलब एम्ब्रियो जो होता है उसकी तीन लेयर होती हैं, ठीक है ना। उन तीन लेयर में से जिस लेयर से बनेगा ना, वो जहां से, जहां से मेल, जिस लेयर से मेल का पार्ट बनेगा उसी लेयर से फीमेल का पार्ट बनेगा। फिलहाल इतना याद रखो। तो बस तुम्हें यहां पर क्या याद रखना, ओवरी का याद रखना, ओवरी और टेस्टिस, ओवम और sperm cells, labia majora, scrotum, clitoris, glans penis, ठीक है, पैरायूरेथ्रल ग्लैंड, प्रोस्टेट। बस फिलहाल तुम्हें क्लाइटोरिस का याद रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ज्यादातर पूछा भी जाता है, ठीक है। बाद बाकी ये तीन याद कर लोगे, बाद बाकी याद करने की जरूरत नहीं है। फिलहाल देख सकते हो ये आपस में क्या होमोलोगस, मेल और फीमेल में कौन से दो स्ट्रक्चर बिल्कुल एक जैसा काम करेंगे। तो ओवरी, फीमेल, ओवरी का काम क्या होता है? एग बनाना। टेस्टिस का काम क्या है? स्पर्म बनाना। दोनों का काम गैमेट्स बनाना, यानी कि क्या बना रहे हैं दोनों के दोनों गैमेट्स बना रहे हैं, ठीक है ना, एक जैसा काम। तो ग्लैंस पेनिस सेक्सुअल अराउजल में काम करता है, क्लाइटोरिस सेक्सुअल अराउजल में काम करता है। तो जो सेम सेम जैसे फंक्शन है उनको हम लोग क्या बोलते हैं? होमोलोगस स्ट्रक्चर बोलते हैं। ये याद कर लोगे, वन मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है अगर एक्सट्रीम क्वेश्चन जाता है तो, ठीक है। और ये अपना पहला लेक्चर रिप्रोडक्टिव सिस्टम का खत्म हो जाता है। बेटा फिर कह रहा हूं थोड़ा सा लेंदी लेक्चर रहा है ये, जो पार्ट समझ में नहीं आया उसको रिवाइज करें, उसको लिख लें कौन, किस टाइम पर वो लेक्चर का पार्ट है और उसको बार बार दो तीन बार देखें, क्लियर हो जाएगा। पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ठीक है ना। और आ, लिंक नीचे मिल जाएगा पीडीएफ का, मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है। और ये अपना बेहतरीन सा ऐप बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप इसका यूज कर सकते हो और फायदा ले सकते हो, ठीक है। तो करना क्या है, सबसे जरूरी चीज पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.